तो इस प्रश्न में आपसे पूछ रहे हैं अभी हाल ही में राष्ट्रीय चिकित्सक दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा 1 जुलाई को, नेशनल डॉक्टर्स डे। ये हर साल हम 1 जुलाई को मनाते हैं। और 1 जुलाई को ही क्यों मनाते हैं? क्योंकि भारत के एक प्रख्यात चिकित्सक थे डॉक्टर बिधान चंद्र रॉय, उनकी जयंती होती है उस दिन। याद रखना, वे एक प्रसिद्ध चिकित्सक के साथ साथ पश्चिम बंगाल के दूसरे नंबर के मुख्यमंत्री भी थे और भारत का सर्वोच्च सम्मान यानी कि भारत रत्न भी उन्हें दिया गया था। कब मिला था उन्हें भारत रत्न? ये प्रश्न एक बार परीक्षा में पूछा जा चुका है कि डॉक्टर बिधान चंद्र रॉय को भारत रत्न कब मिला था? तो आंसर होगा 1961 में। चलिए फिर बताइए, हाल ही में ब्रिटिश प्रधानमंत्री ऋषि सुनक के द्वारा पॉइंट ऑफ लाइट पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा राजेंद्र सिंह घट्ट को। तो ब्रिटिश प्रधानमंत्री आप जानते हो ऋषि सुनक, और इन्होंने अभी सेकेंड वर्ल्ड वॉर में लड़ने वाले अंतिम जीवित सिख सैनिकों में से एक राजेंद्र सिंह घट्ट को पॉइंट ऑफ लाइट सम्मान से सम्मानित किया। इनकी उम्र है 101 वर्ष। तो 101 वर्षीय राजेंद्र सिंह को उनकी सेवा और ब्रिटिश भारतीय युद्ध के दिग्गजों को एक साथ लाने में मदद करने के लिए अविभाजित भारतीय पूर्व सैनिक संघ चलाने के उनके काम के लिए पहचाना गया है, या इसके लिए इनको ये सम्मान मिला है। चलिए फिर बताइए, सबसे बड़ा हवाई अभ्यास जिसका नाम है तरंग शक्ति, इसका आयोजन किसके द्वारा किया जाएगा? तो आंसर होगा भारतीय वायुसेना, इंडियन एयरफोर्स। तो भारतीय वायुसेना इस साल के अंत में बड़े पैमाने पर बहुपक्षीय अभ्यास यानी कि मल्टीलेटरल एक्सरसाइज का आयोजन करेगी। मतलब इसमें 12 देश जैसे कि फ्रांस, ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका, यूके वगैरह हिस्सा लेंगे। और इस एक्सरसाइज का नाम याद रखना तरंग शक्ति है और ये भारत में अब तक आयोजित सबसे बड़ा हवाई अभ्यास होगा। फिर बताइए, अभी हाल ही में एशियाई कबड्डी चैंपियनशिप का खिताब किसने जीता? तो आंसर होगा भारत ने। तो ये है एशियन कबड्डी चैंपियनशिप जो हुआ साउथ कोरिया के बुसान में। फाइनल भारत और ईरान के बीच में हुआ, तो भारत विजेता रहा, ईरान इस बार उप विजेता है। और आपको बता दूं ये इसका नवा संस्करण है और इन 9 संस्करणों में से भारत 8 बार जीत चुका है। और इसमें भारतीय टीम के कप्तान कौन है? पवन सहरावत। और कबड्डी से तो अभी आपको याद आएगा, पहली महिला कबड्डी लीग का आयोजन हुआ था दुबई में, इसको उमा कोलकाता ने जीत लिया पंजाब पैंथर्स को हरा करके। चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में कार्नेगी कॉरपोरेशन ऑफ न्यूयॉर्क की वर्ष 2023 के महान प्रवासियों की सूची में शामिल एकमात्र भारतीय कौन है? तो आंसर होगा अजय बंगा। तो अभी कार्नेगी कॉरपोरेशन ऑफ न्यूयॉर्क ने 2023 के महान प्रवासियों की सूची जारी की है, जिसमें एकमात्र भारतीय प्रवासी है अजय बंगा। और अजय बंगा से आपको याद आएगा, ये अभी वर्ल्ड बैंक के नए अध्यक्ष बने हैं, तो इनका नाम याद रखना।
चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में केंद्र सरकार ने वैकल्पिक उर्वरकों को बढ़ावा देने के लिए किस योजना को मंजूरी दी है? तो आंसर होगा प्रधानमंत्री प्रणाम योजना। यहाँ पे प्रणाम का मतलब हो गया promotion of alternative nutrients for agriculture management scheme, यानी कि कृषि प्रबंधन योजना के लिए वैकल्पिक पोषक तत्वों को बढ़ावा देना। इस योजना का उद्देश्य क्या है? तो रासायनिक उर्वरकों का उपयोग कम करना और वैकल्पिक उर्वरक और जो ऑर्गेनिक खाद है उनके उपयोग को बढ़ावा देना, यही इसका मुख्य उद्देश्य है। और अभी इस योजना को मंजूरी दे दी गई है। किसने दी है? हमारे जो रसायन मंत्री हैं, और वो कौन है? जो हमारे स्वास्थ्य मंत्री हैं, यानी कि मनसुख मांडविया। तो ये याद रखना। और फिर बताओ, अभी हाल ही में राष्ट्रीय बीमा जागरूकता दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा 28 जून को। तो हर साल 28 जून को नेशनल इंश्योरेंस अवेयरनेस डे के रूप में मनाया जाता है। और इस दिन को मनाने का मुख्य उद्देश्य है लोगों को बीमा योजना या पॉलिसी में निवेश करने के कई लाभों के बारे में जागरूक करना। तो इस प्रश्न में आपसे पूछ रहे हैं, अभी हाल ही में नेशनल चार्टर्ड अकाउंट्स डे ये कब मनाया गया? तो आंसर होगा 1 जुलाई को। तो हर साल 1 जुलाई को नेशनल चार्टर्ड अकाउंट्स डे के रूप में मनाया जाता है। 1 जुलाई को ही क्यों? क्योंकि 1 जुलाई 1949 को institute of chartered accounts of India की स्थापना होती है, इसी कारण से। और इसका मुख्यालय आपको मिलेगा नई दिल्ली में। इसके अध्यक्ष वर्तमान में है अनिकेत सुनील तलाटी। किसकी बात कर रहे हैं? Institute of chartered accounts of India की। और इसके संस्थापक थे गोपाल दास पी कपाड़िया। वैसे 1 जुलाई को राष्ट्रीय डाक कर्मचारी दिवस के रूप में भी मनाया जाता है, ये भी याद रखना। और हमने 1 जुलाई को राष्ट्रीय चिकित्सक दिवस, नेशनल डॉक्टर्स डे के रूप में भी मनाया। तो 1 जुलाई को ये आपके 3 डे मनाए हमने, इनको ध्यान रखना आप। हम बढ़ते हैं आगे। फिर बताइए, अभी हाल ही में भारत का कौन सा बैंक ये दुनिया का चौथा सबसे मूल्यवान बैंक बन गया? तो आंसर होगा HDFC bank. तो यहाँ पे दुनिया की सबसे मोस्ट वैल्यूएबल बैंक की बात हो रही है। तो इसमें पहले स्थान पे तो है अमेरिका का जेपी मॉर्गन, और इसमें चौथे स्थान पे भारतीय बैंक है HDFC bank. Actually कुछ समय पहले हम लोगों ने पढ़ा था जो HDFC limited है उसका HDFC bank में मर्जर हो रहा है, और अभी ये मर्जर, अभी ये विलय हो चुका है, और इसी के साथ ये मार्केट कैप, बाजार पूंजीकरण के हिसाब से दुनिया का चौथा सबसे बड़ा बैंक बन गया है। और आप इसे यूं भी कह सकते हो कि मार्केट कैप के लिहाजा से ये रिलायंस इंडस्ट्रीज के बाद देश की दूसरी सबसे बड़ी कंपनी बन गई।
और ये जो HDFC limited का मर्जर हुआ है, आपको बता दूं ये देश की पहली हाउसिंग फाइनेंस कंपनी थी जिसका विलय हुआ, जिसका मर्जर हुआ HDFC bank में। तो अब सिंपल सा याद रखना है कि दुनिया की सबसे वैल्यूएबल बैंक कौन सी है? जेपी मॉर्गन है। और इसमें चौथे स्थान पर भारत का बैंक है जो कि है HDFC bank. देखो HDFC bank की बात करें तो स्थापना होती है इसकी 1994 में, हेडक्वार्टर है मुंबई में और मैनेजिंग डायरेक्टर है शशिधर जगदीशन। टैगलाइन होती है वी अंडरस्टैंड योर वर्ल्ड। और आप जानते हो भारत की पहली इलेक्ट्रॉनिक बैंक गारंटी जारी करने वाला पहला बैंक आपका यही है, HDFC bank. फिर बताइए अभी हाल ही में किस राज्य सरकार ने वन टैप वन ट्री अभियान को ये शुरू किया? तो आंसर होगा उत्तर प्रदेश ने। तो अभी उत्तर प्रदेश सरकार ने वन टैप वन ट्री योजना को शुरू किया है। तो क्या होगा इस योजना में या इसका उद्देश्य क्या है? तो देखो ट्री मतलब तो आप समझ गए होंगे, पेड़ लगाना होगा, और टैप मतलब तो घरों में जो नल से पानी आता है उसे हम क्या कहते हैं? Tap water. तो यही इस योजना का उद्देश्य है कि ग्रामीण क्षेत्रों में पीने योग्य नल के पानी को उपलब्ध करवाया जाए और ज्यादा से ज्यादा पेड़ लगा करके हरित आवरण बढ़ाया जाए। यह है वन टैप वन ट्री अभियान जो कि उत्तर प्रदेश सरकार ने शुरू किया। चलिए फिर बताइए अभी हाल ही में किस राज्य में भारत का सबसे बड़ा प्राकृतिक आर्क ये कहाँ पे खोजा गया? तो आंसर होगा उड़ीसा में। तो अभी जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने उड़ीसा के सुंदरगढ़ वन प्रभाग में एक प्राकृतिक आर्क की खोज की है और इस प्राकृतिक आर्क की उत्पत्ति लगभग 184 मिलियन वर्ष पूर्व जुरासिक युग के दौरान हुई थी। जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने इस आर्क के लिए जियो हेरिटेज टैग का प्रस्ताव रखा है, जिसका लक्ष्य है इसे भारत में सबसे बड़ा प्राकृतिक आर्क बनाना। इसकी आधार लंबाई 30 मीटर है और ऊंचाई है 12 मीटर। देखो पहले बात करें जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की, जिसकी स्थापना होती है 1851 में। हेडक्वार्टर कोलकाता में है और अभी आपको याद होगा इसके नए अध्यक्ष बने थे कौन? जनार्दन प्रसाद। अगर मैं आपसे पूछूं कि भारत का पहला जियोलॉजिकल पार्क ये कहां पे बनेगा, तो इसका उत्तर दो कमेंट बॉक्स में, इसका सही उत्तर क्या होगा? फिर बताइए अभी हाल ही में भारत के सॉलिसिटर जनरल के रूप में फिर से किसे नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा तुषार मेहता को। तो अभी तुषार मेहता को भारत के सॉलिसिटर जनरल के रूप में दोबारा नियुक्त किया गया है। सॉलिसिटर जनरल या अटॉर्नी जनरल के बाद दूसरा सबसे वरिष्ठ कानूनी अधिकारी होता है। अच्छा वैसे हमारे अटॉर्नी जनरल कौन है? आर वेंकटरमणी। चलो फिर बताओ अभी हाल ही में लुसाने डायमंड लीग 2023 में कौन विजेता रहा? तो आंसर होगा नीरज चोपड़ा। तो Olympic gold medallist Neeraj Chopra अभी इन्होंने लुसाने डायमंड लीग 2023 में 87.66 मीटर के सर्वश्रेष्ठ थ्रो के साथ पहला स्थान हासिल किया। ये जेवेलिन थ्रोवर हैं, भाला फेंकते हैं।
चलो फिर बताओ, अभी हाल ही में यूके इंडिया अवार्ड्स में global Indian icon of the year पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा एमसी मैरी कॉम को। तो महिला मुक्केबाजी में भारत की पहली ओलंपिक पदक विजेता एमसी मैरी कॉम को यूके इंडिया अवार्ड्स में global Indian icon of the year award से सम्मानित किया गया। ये मणिपुर की बॉक्सर हैं। अच्छा, इनके अलावा ऑस्कर के लिए नामित film Elizabeth the golden age के डायरेक्टर हैं शेखर कपूर। इनको दोनों देशों के इनको दोनों देशों के सिनेमा में उनके योगदान के लिए भी लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड दिया गया। अच्छा, फिर बताइए, अभी हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय संसदीय दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा 30 जून को। तो हर साल 30 जून को इंटरनेशनल डे ऑफ पार्लियामेंट के रूप में मनाया जाता है। इस बार ये इसकी 134वीं वर्षगांठ है या 134वां संस्करण है। और थीम क्या है? ग्रह के लिए संसद, पार्लियामेंट फॉर द प्लेनेट। चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में किस कंपनी ने गैलेक्टिक जीरो वन से अंतरिक्ष में अपना पहला व्यवसायिक मानव मिशन पूरा किया है? तो आंसर होगा वर्जिन गैलेक्टिक। तो रिचर्ड ब्रैंसन नाम के उद्यमी की कंपनी है वर्जिन गैलेक्टिक और इस कंपनी की स्थापना 2004 में हुई थी। और आप देख सकते हो करीब 19 साल के बाद कंपनी की पहली कमर्शियल स्पेस फ्लाइट ने सफल उड़ान भरी है और इसी का नाम है गैलेक्टिक जीरो वन। मतलब इंसानों को अंतरिक्ष की सैर पर ले जाना ही इसका मुख्य उद्देश्य है। फिर आपसे पूछ रहे हैं, अभी हाल ही में किस देश ने पहली बार घरेलू हाइपरसोनिक ग्लाइड वाहन वी मैक्स का सफल परीक्षण किया? तो आंसर होगा फ्रांस ने। तो अभी फ्रांस ने वी मैक्स का सफल परीक्षण किया है। ये क्या है? ये घरेलू हाइपरसोनिक ग्लाइड व्हीकल है। और इसे कहां से लॉन्च किया? तो फ्रांस के पास में जो बिस्कन की खाड़ी है वहां से। और हाइपरसोनिक कई बार आपने सुना होगा, सबसोनिक, सुपरसोनिक और हाइपरसोनिक। हाइपरसोनिक का मतलब क्या हो गया? जिसकी स्पीड ध्वनि की स्पीड से, जिसकी स्पीड ध्वनि की स्पीड की 5 गुना से ज्यादा होती है, उसको हम हाइपरसोनिक कहते हैं। प्रश्न में आपसे पूछ रहे हैं कि जुलाई 2023 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस राज्य से राष्ट्रीय सिकल सेल एनीमिया उन्मूलन मिशन को शुरू किया? तो आंसर होगा मध्य प्रदेश। तो अभी 1 जुलाई 2023 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मध्य प्रदेश के शहडोल जिले में राष्ट्रीय सिकल सेल एनीमिया उन्मूलन मिशन को शुरू किया है और धीरे-धीरे इस मिशन को बाकी 17 राज्यों के 278 जिलों में लागू किया जाएगा। और इस मिशन का लक्ष्य क्या है? 2047 तक सिकल सेल एनीमिया को खत्म करना। आप आपको याद हो तो इससे संबंधित एक डे आप लोगों ने पढ़ा होगा, सिकल सेल एनीमिया जागरूकता दिवस, यानी कि sickle cell anaemia awareness day. वो कब होता है वो भी याद रखना, 19 जून को। और दूसरा प्रश्न आपने देख लिया कि इसको खत्म करने का हमारा लक्ष्य है 2047 का, ये भी एक प्रश्न बन सकता है अलग से। अब ये है क्या एक्चुअली में, तो ये खून की कमी से जुड़ी एक बीमारी है, ये एक अनुवांशिक रक्त विकार है। इसमें जो ब्लड सेल्स हैं या तो उनका शेप और साइज बदल जाता है, जो क्या करती है खून की नसों में ब्लॉकेज कर देती है, रुकावट का काम करती है। मतलब ये आरबीसी की जो शेप है वो हंसियाकार हो जाती है। यहाँ पे सिकल का मतलब हो गया हंसियाकार, चंद्राकार हो जाती है। और, और सिकल सेल एनीमिया में आरबीसी भी मर जाती है, जिसके कारण शरीर में खून की कमी हो जाती है और जिसके कारण ही कई जरूरी अंग हमारे जो ऑर्गन है वो भी डैमेज हो जाते हैं। फिर बताइए, अभी हाल ही में अमेरिका के द्वारा प्रमाणित विश्व की पहली इलेक्ट्रिक फ्लाइंग कार का नाम क्या है? तो आंसर होगा एल एफ मोड ए। तो अमेरिका की एक ऑटोमोटिव और विमानन कंपनी है एल एफ एरोनॉटिक्स, जिसने अभी घोषणा की है कि उसकी उड़ने वाली कार को अमेरिका से विशेष उड़ान योग्यता सर्टिफिकेट मिला है। तो आपको बता दूं 2015 में ये कंपनी बनी थी और जब इसका लक्ष्य था दुनिया की पहली उड़ने वाली कार बनाना, और अब 2023 में कंपनी अमेरिकी सरकार से अपनी उड़ने वाली कार एल एफ मोड ए जिसका नाम है, इसके लिए अप्रूवल पाने वाली पहली कंपनी बन गई है। ये कार 100% इलेक्ट्रिक है, इसे आप सार्वजनिक सड़कों पर भी चला सकते हो। अगर इसकी रेंज की बात करें, अगर इस कार को आप हवा में उड़ाओगे तो इसकी रेंज आपको मिलेगी 177 किलोमीटर और रोड पे चलाओगे तो इसकी रेंज होगी 322 किलोमीटर। चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में भारत की पहली पुलिस ड्रोन यूनिट ये किस शहर में लॉन्च की गई? तो आंसर होगा चेन्नई में। तो ग्रेटर चेन्नई सिटी पुलिस ने विशाल क्षेत्रों में हवाई निगरानी और आपराधिक गतिविधियों का तेजी से पता लगाने के लिए पुलिस ड्रोन यूनिट लॉन्च किया है और ये परियोजना देश में अपनी तरह की पहली परियोजना है। इस ड्रोन पुलिस यूनिट में 3 श्रेणियों के तहत टोटल 9 ड्रोन हैं, जिनके रेंज 5 से लेकर 10 किलोमीटर तक के हैं। चलिए फिर बताइए, हाल ही में कौन सा देश सुपरमार्केट में पतली प्लास्टिक थैलियों पर प्रतिबंध लगाने वाला दुनिया का पहला देश बन गया है? तो आंसर होगा न्यूजीलैंड। तो अभी न्यूजीलैंड ये उन पतले प्लास्टिक बैगों पर प्रतिबंध लगाने वाला पहला देश बन गया है जिनका उपयोग सुपरमार्केट के ग्राहक अपने फल और सब्जियां इकट्ठा करने के लिए करते हैं। इससे पहले न्यूजीलैंड सरकार ने 2019 में मोटे प्लास्टिक शॉपिंग बैग पर प्रतिबंध लगाया था, जिसका उपयोग ग्राहक अपनी किराने की वस्तुओं को घर ले जाने के लिए करते थे। अच्छा, आपको याद है भारत में भी सिंगल यूज प्लास्टिक पे बैन लगाया गया था, कब? 1 जुलाई 2022 को। चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में सीनियर महिला राष्ट्रीय फुटबॉल चैंपियनशिप किसने जीत ली? तो आंसर होगा तमिलनाडु ने।
तो senior women national football championship ये हुई कहाँ पे? अमृतसर के गुरु नानक स्टेडियम में। इस बार ये इसका सत्ताईसवां संस्करण था जिसको जीता है तमिलनाडु ने। किसे हराया या उपविजेता कौन है? हरियाणा। तमिलनाडु ने दूसरी बार ये चैंपियनशिप जीती है। वैसे आपको बता दूं, सबसे ज्यादा बार मणिपुर विजेता रहा है। मणिपुर ने इस चैंपियनशिप को जीता है 21 बार। और इस चैंपियनशिप का आयोजन किया ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन ने, जिसकी स्थापना होती है 1937 में। नई दिल्ली में मुख्यालय है और सबसे इंपॉर्टेंट तो रहेगा अध्यक्ष का नाम, नए बने थे कुछ समय पहले ही, नाम है कल्याण चौबे। चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में चर्चा में रही जगन्ना अम्मा वोडी योजना का संबंध किस राज्य है, है? तो आंसर होगा आंध्र प्रदेश। तो यहाँ पे बात हो रही है जगन्ना अम्मा वोडी योजना की, या आंध्र प्रदेश की योजना है। चर्चा में क्यों है? क्योंकि अभी इसके चौथे चरण की शुरुआत की गई है। इसका पहला चरण शुरू हुआ था 2019 में। क्या है ये योजना? तो जो माताएं अपने बच्चों को स्कूल भेजती है, तो जो भी स्कूल के खर्चे होते हैं, जैसे कि स्कूल की फीस, उसकी किताबें, यूनिफॉर्म वगैरह, तो उन माताओं पे इन सब का खर्चा न पड़े, उसके लिए सरकार इस योजना के अंतर्गत ऐसी माताओं को हर साल पंद्रह हजार रुपये आर्थिक सहायता देगी। लेकिन ध्यान रखना, उस बच्चे की स्कूल में 75% अटेंडेंस होनी चाहिए, तभी उनकी माताओं को ये पंद्रह हजार रुपये मिलेंगे। फिर बताइए, भारत की पहली हाइड्रोजन से चलने वाली ट्रेन ये किस राज्य में शुरू की जाएगी? तो आंसर होगा हरियाणा। तो भारत की पहली हाइड्रोजन से चलने वाली ट्रेन ये हरियाणा में शुरू की जाएगी। ये ट्रेन जींद सोनीपत मार्ग पर चलाई जाएगी। आपको बताएं, हाइड्रोजन से चलने वाली रेलगाड़ियां शून्य कार्बन उत्सर्जन करती है। इसमें केवल जलवाष्प वाटर वेपर ही एकमात्र बाई प्रोडक्ट होता है। मैं आपसे अगर पूछूं कि भारत का पहला ग्रीन हाइड्रोजन प्लांट कहां पे स्थापित किया गया? असम में। और आप जानते हो हाइड्रोजन संचालित ट्रेन शुरू करने वाला एशिया का पहला और दुनिया का दूसरा देश कौन सा बना था? चाइना बना था, जबकि दुनिया का पहला देश है जर्मनी। चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में किस राज्य ने इतवारी स्टेशन का नाम बदलकर सुभाष चंद्र बोस के नाम पर करने का फैसला किया? तो आंसर होगा महाराष्ट्र ने। एक्चुअली में अभी महाराष्ट्र सरकार ने नागपुर जिले के इतवारी रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर नेताजी सुभाष चंद्र बोस इतवारी स्टेशन रखने का फैसला किया है। चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय सहकारिता दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा 1 जुलाई को। तो याद रखना, ये जुलाई के पहले शनिवार को मनाया जाता है ये दिन। तो इस बार हमने इसको 1 जुलाई को मनाया। मनाने का उद्देश्य क्या है? वैश्विक स्तर पर सहकारी समितियों को बढ़ावा देना और एक ऐसा वातावरण तैयार करना जो उनके विस्तार और लाभ को बढ़ावा दे। और थीम क्या है इस बार की? Cooperative partners for accelerated sustainable development.
इस प्रश्न में आपसे पूछ रहे हैं, अभी हाल ही में संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम के नए उप प्रमुख किसे नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा जू हाओलियांग को। जू हाओलियांग नाम से ही क्लियर है, चाइना के हैं ये, और अभी ये यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम के नए डेप्यूटी चीफ बने हैं। पर हमारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम में इनके नाम से ज़्यादा इंपॉर्टेंट किसी भारतीय का नाम होगा, मतलब इन्होंने जिनको रिप्लेस किया है वो एक भारतीय हैं, उनका नाम है उषा राव मोनारी, उनके स्थान पे ही आए हैं। वे अभी तक यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम की डेप्यूटी चीफ थी, इसलिए ये प्रश्न मैं आपको करा रहा हूँ। देखो, यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम स्थापना होती है 1965 में, न्यूयॉर्क में हेडक्वार्टर है और इसके हेड कौन है? अचिम स्टेनर है। और जो आपका ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स होता है ना, उसी को यही जारी करता है यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम। तो इस प्रश्न में आपसे पूछ रहे हैं, अभी हाल ही में जारी ग्लोबल पीस इंडेक्स 2023 में भारत कौन से स्थान पर है? तो 126वें स्थान पे तो भारत है। बात कर रहे हैं यहाँ पे हम ग्लोबल पीस इंडेक्स 2023 की, और इसको जारी कौन करता है? Institute for economics and peace. और इसके अनुसार जो अफगानिस्तान है ये लगातार पांचवें साल दुनिया का सबसे कम शांतिपूर्ण देश रहा है। ये इस इंडेक्स का सत्रहवां संस्करण है और भारत इसमें 126वें स्थान पर है। पिछले साल के मुकाबले आप देखोगे तो 9 स्थान ऊपर है भारत, 126वें स्थान पर है। और टॉप पे कौन है, यानी कि सबसे शांत देश, ये बताया गया है आइसलैंड को। दूसरे स्थान पे डेनमार्क है और तीसरे पे है आयरलैंड। और सबसे आखिरी में यानी कि सबसे कम शांतिपूर्ण देश ये अफगानिस्तान है, 163 नंबर पे। तो टॉप पे तो याद रखना आइसलैंड है, लास्ट में अफगानिस्तान है और भारत 126 नंबर पे है, ये ध्यान रखना। और फिर बताइए, अभी हाल ही में 132वें डूरंड कप का आयोजन ये कहां पे किया जाएगा? तो आंसर होगा इसका तो कोलकाता। अच्छा, डूरंड कप का संबंध किस खेल से है, ऐसे प्रश्न आएगा तो आंसर होगा फुटबॉल से। ये भारत का सबसे पुराना फुटबॉल टूर्नामेंट है डूरंड कप। इस बार इसका 132वां संस्करण होगा, कहां पे? कोलकाता में। कब से कब तक? 3 अगस्त को शुरू होगा, जो कि 3 सितंबर 2023 तक चलेगा। और इस बार नेपाल, भूटान और बांग्लादेश की टीमें भी हिस्सा लेंगी। तो आप कह सकते हो विदेशी टीमें 27 साल के बाद इस टूर्नामेंट में हिस्सा ले रही है, तो प्रश्न तो इंपॉर्टेंट हो गया। और डूरंड कप ये विश्व का तीसरा सबसे पुराना और एशिया का सबसे पुराना फुटबॉल टूर्नामेंट है। पहली बार इसका आयोजन 1888 में हुआ था और इसका नाम सर मॉर्टिमर डूरंड के नाम पर रखा गया था, जो 1884 से 1894 तक विदेश सचिव थे। अच्छा, इसमें सबसे सफल टीमों की बात करें तो मोहन बागान और ईस्ट बंगाल रही है, जिन्होंने 16-16 बार इसे जीता है।
फिर बताइए अभी पेन पिंटर प्राइज 2023 से किसे सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा माइकल रोसेन को। तो प्रसिद्ध ब्रिटिश बच्चों के लेखक हैं माइकल रोसेन, जिन्हें अभी पेन पिंटर पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया। ये सम्मान यूके, आयरलैंड और राष्ट्रमंडल के लेखकों को दिया जाता है, जिनका काम निडर होकर समकालीन जीवन के बारे में सच्चाई को उजागर करना है। तो ये एक ब्रिटिश लेखक है, इनको ये पुरस्कार मिला, ये ध्यान रखना। फिर बताइए अभी हाल ही में भारत और फ्रांस की नौसेना ने इनफेन मैरीटाइम पार्टनरशिप अभ्यास का आयोजन ये कहाँ पे किया? तो आंसर होगा विशाखापत्तनम में। एक्सरसाइज का नाम है ये इनफेन, नाम से क्लियर है, I N मतलब इंडिया, एफ एन मतलब फ्रांस। तो ये एक नेवल एक्सरसाइज है, कहाँ पे हुआ? विशाखापत्तनम में। विशाखापत्तनम के पास बंगाल की खाड़ी में इसका आयोजन हुआ और इसमें भारत की तरफ से आईएनएस राणा और आईएनएस सुमेधा ने हिस्सा लिया। आईएनएस सुमेधा याद आ रहा है कुछ? सूडान में हिंसा में फंसे हुए भारतीयों को वापस लाने के लिए हमने आईएनएस सुमेधा को ही भेजा था। और कौन सा ऑपरेशन नाम दिया? उस ऑपरेशन को नाम दिया था ऑपरेशन कावेरी। चलिए फिर बताइए अभी हाल ही में विश्व खेल पत्रकार दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा 2 जुलाई को। तो हर साल 2 जुलाई को वर्ल्ड स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट डे के रूप में मनाया जाता है। ये दिन खेल मीडिया के दिग्गजों को सम्मान करता है और उन्हें आम जनता के बीच खेल के बारे में ज्ञान फैलाने के लिए और अधिक प्रयास करने के लिए प्रेरित करता है। अच्छा, अगर मैं आपसे पूछूं नेशनल स्पोर्ट्स डे कब होता है, तो मेजर ध्यानचंद जी की जयंती को, यानी कि 29 अगस्त को। और इंटरनेशनल स्पोर्ट्स डे होता है 6 अप्रैल को। और 2 जुलाई को देखो वर्ल्ड यूएफओ डे के रूप में भी मनाते हैं, विश्व उड़न तश्तरी दिवस के रूप में, ये भी ध्यान रखना। चलिए फिर बताइए अभी हाल ही में एशियाई स्क्वैश टूर्नामेंट में मिश्रित युगल का खिताब किसने जीता? तो आंसर होगा दीपिका पल्लिकल और हरिंदर पाल संधू ने। अच्छा, पहला प्रश्न तो ये कि ये एशियन स्क्वैश टूर्नामेंट ये कहां पे हुआ? चाइना में, चाइना के हांगझू में। और इसमें मिक्स्ड डबल इवेंट में भारतीय जोड़ी है दीपिका पल्लिकल और हरिंदर पाल संधू की, इन्होंने गोल्ड जीता है। इसमें इन्होंने मलेशिया की जोड़ी को हराया। और इसी में एक और भारतीय जोड़ी ने ब्रोंज मेडल जीता है, वो है अनाहत सिंह और अभय सिंह की जोड़ी। तो ये भी ध्यान रखना। हम बढ़ते हैं आगे। चलिए फिर बताइए अभी ऑस्ट्रियाई ग्रैंड प्रिक्स 2023 का खिताब किसने जीता? तो आंसर होगा मैक्स वर्स्टैपन। तो रेड बुल के ड्राइवर है मैक्स वर्स्टैपन और अभी इन्होंने ऑस्ट्रियाई ग्रैंड प्री का खिताब जीत लिया है। अच्छा, अगला प्रश्न देखते हैं। अभी हाल ही में 3 ट्रिलियन डॉलर का बाजार पूंजीकरण मार्केट कैपिटलाइजेशन हासिल करने वाली दुनिया की सबसे मूल्यवान कंपनी कौन सी है? तो आंसर होगा एप्पल।
तो एप्पल का बाजार पूंजीकरण थ्री ट्रिलियन डॉलर का हो गया है और इस तरह से ये दुनिया की सबसे मूल्यवान कंपनी बन गई है। देखो, एप्पल कंपनी के संस्थापक थे स्टीव जॉब्स, लेकिन अभी वर्तमान में सीईओ है टिम कुक। फिर बताओ, अभी हाल ही में सत्रहवां भारतीय सहकारिता कांग्रेस का आयोजन ये कहाँ पे किया गया? तो आंसर होगा नई दिल्ली में। तो अभी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नई दिल्ली में सत्रहवें भारतीय सहकारिता सम्मेलन का उद्घाटन किया। और अगर मैं पूछूं अभी सहकारिता दिवस कब मनाया गया था, तो 1 जुलाई को मनाया था, क्योंकि जुलाई के पहले शनिवार को ये मनाया जाता है। तो इस प्रश्न में आपसे पूछ रहे हैं, अभी हाल ही में डब्ल्यू एच ओ ने किस कृत्रिम मधुरक को संभावित कैंसर पदार्थ घोषित किया है? तो आंसर होगा एस्पोर्टम। तो ये प्रश्न आप सभी के लिए चेतावनी है कि अब से आप कोल्ड ड्रिंक पीने से पहले दो बार जरूर सोचेंगे, क्योंकि अभी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने साफ-साफ कह दिया है कि जो कोको कोला समेत दूसरे जो सॉफ्ट ड्रिंक्स हो गए और जो फूड आइटम्स हो गए जैसे कि च्युइंगम वगैरह, तो इनको मीठा करने के लिए उसमें आर्टिफिशियल स्वीटनर जिसे कहते हैं एस्पोर्टम, ये डाला जाता है। और उन्होंने कहा कि ये जो एस्पोर्टम है इससे कैंसर होने का खतरा है। अच्छा, कैंसर से एक डे का प्रश्न मैं आपसे जरूर पूछूंगा, वर्ल्ड कैंसर डे कब मनाते हैं ये आप लोग बताओ। बाकी स्टडी ऑफ कैंसर क्या कहा जाता है? ऑन्कोलॉजी कहा जाता है। अगला प्रश्न है, अभी हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय प्लास्टिक बैग मुक्त दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा 3 जुलाई को। तो ये दिन गैर बायोडिग्रेडेबल पदार्थ यानी कि प्लास्टिक के उपयोग से पर्यावरण को होने वाले नुकसान के बारे में जागरूकता पैदा करने के लिए ये दिन मनाते हैं। क्योंकि आपको पता है जो प्लास्टिक बैग अगर इसे आप मिट्टी में दफन कर दोगे तो इसे पूरी तरह से डिग्रेड होने में, पूरी तरह से मिट्टी में मिलने में इसको कई साल, लगभग हजार साल लग जाएंगे। और इस दिन को हमने पहली बार कब मनाया था? 2008 में। अच्छा, मैं तो आपसे सिंपल सा प्रश्न पूछता हूं ना कि भारत में सिंगल यूज प्लास्टिक को बैन कर दिया गया कब से? तो आंसर होगा 1 जुलाई 2022 से। चलिए फिर बताइए कि जुलाई 2023 में भारत का पहला स्वदेशी परमाणु रिएक्टर का संचालन ये कहाँ पे शुरू हुआ? तो आंसर होगा गुजरात में। तो गुजरात में जो काकरापार न्यूक्लियर पावर प्लांट है ना, वहीं पे भारत के पहले स्वदेशी रूप से विकसित 700 मेगावाट परमाणु ऊर्जा रिएक्टर ने सफलतापूर्वक वाणिज्यिक संचालन शुरू कर दिया है। तो कैपेसिटी कितनी है याद रखना, 700 मेगावाट है। और हमने कहा ये भारत का पहला स्वदेशी परमाणु रिएक्टर है, मतलब हमने बनाया है, हमने किसी और देश की मदद नहीं ली है इसे बनाने में। और ये तो पहला है जो बनकर तैयार हो गया। वैसे अभी सरकार ने 10 स्वदेशी रिएक्टरों को मंजूरी भी दे दी है। चलिए फिर बताइए, हाल ही में फूड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के महानिदेशक के रूप में किसे फिर से चुन लिया गया? तो आंसर होगा क्यू डोंग।
तो फूड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन, इसके अभी तक डायरेक्टर जनरल थे क्यू डोंगयू, और अभी एक बार फिर से इन्हीं को अगले चार सालों के लिए फूड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन का डायरेक्टर जनरल चुन लिया गया है। बढ़िया बात है, हमारी तरफ से आपको मुबारकबाद, वरना फिर एक और नाम याद करना पड़ता। क्यू डोंगयू, सही कह रहा हूं ना? तो क्यू डोंगयू नाम याद रखना। फूड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन स्थापना इसकी होती है 16 अक्टूबर 1945 को, और इसी कारण हम कौन सा दिन मनाते हैं 16 अक्टूबर को? World food day. हेडक्वार्टर कहाँ पर है? रोम, इटली में है। चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में कैरेबियाई प्रीमियर लीग का हिस्सा बनने वाली पहली भारतीय क्रिकेटर कौन बनी? तो आंसर होगा श्रेयंका पाटिल। तो युवा स्पिन गेंदबाज श्रेयंका पाटिल महिला कैरेबियन प्रीमियर लीग के लिए साइन होने वाली पहली भारतीय क्रिकेटर बन गई है। और आपको साथ में ये भी बता दूं कि श्रेयंका पाटिल ये पहली भारतीय खिलाड़ी भी होंगी जो अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट खेलने से पहले विदेशी लीग में खेलेंगी। अभी आपको पता है जो वुमेन प्रीमियर लीग हुआ था उसमें रॉयल चैलेंजर्स बंगलुरु के लिए खेली थी वो, और अभी वो वुमेन्स कैरेबियन प्रीमियर लीग में गुयाना अमेजन वॉरियर्स के लिए खेलेंगी। फिर बताइए, अभी हाल ही में डिजिटल सेवाओं के लिए किस बैंक ने प्रोजेक्ट वेब नाम से एक नई पहल शुरू की? तो आंसर होगा इंडियन बैंक। तो अभी इंडियन बैंक ने अपनी डिजिटल परिवर्तन पहल प्रोजेक्ट वेव के तहत नई सर्विसेज शुरू की है, जैसे कि इलेक्ट्रॉनिक बैंक गारंटी सर्विस शुरू की है जो पारंपरिक कागज आधारित प्रक्रियाओं को आसान बनाएगी। इसके अलावा ग्राहकों को फिजिकल स्टाम्प पेपर और फिजिकल सिग्नेचर की जगह डिजिटल यानी कि ई साइनिंग की सुविधा भी दी जाएगी। इसके अलावा व्हीकल लोन लेने की प्रक्रिया भी पूरी तरह से डिजिटल कर दी गई है। इंडियन बैंक आप जानते ही हो, स्थापना होती है 1907 में, हेडक्वार्टर चेन्नई में है। एमडी सीईओ शांतिलाल जैन है। टैगलाइन होती है आपका अपना बैंक। हाँ, हमारा अपना बैंक है भाई, जाके जितना चाहो पैसा निकाल लेना। फिर बताइए कि जुलाई 2023 में किसने महाराष्ट्र के उप मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली है? तो आंसर होगा अजीत पवार। तो अजीत पवार ये एनसीपी यानी कि नेशनलिस्ट कांग्रेस पार्टी, राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी से हैं, और अभी ये शामिल हो गए हैं महाराष्ट्र सरकार में यानी कि एनडीए गवर्नमेंट में। और अब महाराष्ट्र में आप देखोगे तो एक तो मुख्यमंत्री हैं एकनाथ शिंदे और दो हो गए हैं डेप्यूटी सीएम। एक तो पहले से हैं देवेंद्र फडणवीस और एक ये बन गए अजीत पवार। ये जो अजीत पवार है ये शरद पवार के भांजे कहे जाते हैं। फिर बताइए, अभी हाल ही में केंद्र सरकार ने दुष्कर्म पीड़ित नाबालिग लड़कियों के लिए भी कौन सी योजना शुरू की है? तो आंसर होगा मिशन वात्सल्य योजना। तो अभी केंद्र सरकार ने दुष्कर्म पीड़ित नाबालिग लड़कियों के गर्भवती होने पर परिवारों के द्वारा उनका परित्याग करने पर उन नाबालिगों को रहने के लिए आश्रय, खाने के लिए भोजन और कानूनी सहायता प्रदान करने के लिए ये मिशन वात्सल्य योजना को शुरू किया है।
तो महिला व बाल विकास मंत्री हैं स्मृति ईरानी, जिनके अनुसार निर्भया योजना के तत्वावधान में शुरू की गई इस योजना का मुख्य उद्देश्य उन गर्भवती नाबालिग पीड़ितों के लिए संस्थागत और वित्तीय सहायता सुनिश्चित करना है जिनके पास खुद की देखभाल करने का कोई भी साधन नहीं है। तो इस योजना का नाम क्या है? मिशन वात्सल्य योजना, ये आप ध्यान रखना। तो इस प्रश्न में आपसे पूछ रहे हैं हाल ही में तेईसवें शंघाई शिखर सम्मेलन में किसे अतिथि देश के रूप में आमंत्रित किया गया? तो आंसर होगा तुर्कमेनिस्तान। देखो आपको ये तो पता है कि 2023 में शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की अध्यक्षता ये भारत कर रहा है, और हमने कहा इस बार की इसकी थीम क्या रहेगी, तो towards a secure Shanghai cooperation organisation इसकी थीम हो गई, ये भी ध्यान रखना। और इस बार जो गेस्ट कंट्री है वो है तुर्कमेनिस्तान। ये तीन पॉइंट आपको याद रखने हैं। इस बार ये इसका तेईसवां संस्करण है, ये भी पॉइंट हो गया। चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में South Asian football federation championship को किसने जीता? तो आंसर होगा भारत ने। यहाँ बात हो रही है साउथ एशियन फुटबॉल चैंपियनशिप की, तो ये हुई कहाँ पे? बंगलुरु के श्री कांतेराव स्टेडियम में, जिसको भारत ने जीत लिया। किसे हराया या उपविजेता कौन रहा? तो आंसर होगा कुवैत। ये इस बार इसका चौदहवां संस्करण था, तो आप देख सकते हो चौदह संस्करणों में भारत नौ बार जीत चुका है। चलिए फिर बताइए, हाल ही में ग्लोबल शतरंज लीग के पहले संस्करण का आयोजन ये कहाँ पे किया गया? तो आंसर होगा दुबई में। बात कर रहे हैं यहाँ पे ग्लोबल शतरंज लीग की, पहली बार इसका आयोजन हुआ कहाँ पे? दुबई यूएई में। और कौन सी टीम चैंपियन बनी है? तो त्रिवेणी कॉन्टिनेंटल किंग्स, और इसने हराया है अपग्रेड मुंबा मास्टर्स को। और इसमें डेनमार्क के जो ग्रैंड मास्टर हैं योनास जेयर, इन्होंने त्रिवेणी को पहली ग्लोबल शतरंज लीग का खिताब दिलाया है। तो ये दो तीन पॉइंट ही हैं, बस यही ध्यान रखना, क्योंकि ये पहली बार इसका आयोजन हुआ, पहला संस्करण है ग्लोबल शतरंज लीग का। कहाँ हुआ? दुबई में। चैंपियन कौन सी टीम बनी है? त्रिवेणी। और किसको हराया? मुंबा मास्टर्स को। इसमें त्रिवेणी को किसने जीत दिलाई, मतलब इसके प्लेयर का नाम, डेनमार्क के ग्रैंड मास्टर हैं जिनका नाम है योनास जेयर, इन्होंने। फिर बताइए, अभी हाल ही में 2022-23 के लिए ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन महिला फुटबॉलर ऑफ द ईयर किसे नामित किया गया? तो आंसर होगा मनीषा कल्याण। तो अभी ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन ने 2022-23 के लिए मनीषा कल्याण को लगातार दूसरी बार महिला फुटबॉलर ऑफ द ईयर चुना है। तो मनीषा कल्याण से एक और पॉइंट आपको बता रहा हूं, वो भी ध्यान रखना कि यूईएफए चैंपियंस लीग खेलने वाली ये पहली भारतीय फुटबॉलर है। अच्छा, 2022-23 के लिए ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन पुरुष फुटबॉलर ऑफ द ईयर किसे चुना गया? तो आंसर होगा लालियान जुआला चांगटे को। तो चांगटे को चुना गया है पुरुषों में और महिलाओं में मनीषा कल्याण को। वैसे ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन की बात हुई है। इसकी स्थापना होती है 23 जून 1937 में। नई दिल्ली में मुख्यालय है और अध्यक्ष का नाम है कल्याण चौबे। तो ध्यान रखना ये, बढ़ते हैं आगे। चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में दुनिया का सर्वाधिक हाई ग्रेड फॉस्फेट का भंडार ये कहाँ पे मिला है? तो आंसर होगा नॉर्वे में। तो अभी नॉर्वे में हाई ग्रेड यानी कि बेस्ट क्वालिटी वाला फॉस्फेट के भंडार मिले हैं और ये कम से कम 70 बिलियन टन होने का अनुमान है और इतने फॉस्फेट से दुनिया की अगली 100 साल की ज़रूरतों को पूरा किया जा सकता है। अच्छा, फॉस्फेट का इस्तेमाल ये आपके सोलर पैनल्स में होता है, इलेक्ट्रिक कार की बैटरी और उर्वरक जो फर्टिलाइज़र होते हैं वहाँ पे भी इसका इस्तेमाल होता है। चलिए फिर बताइए, अभी बैंक ऑफ बड़ौदा के एमडी सीईओ के रूप में अभी किसे नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा देवदत्त चंद को। तो अभी देवदत्त चंद को बैंक ऑफ बड़ौदा का एमडी सीईओ नियुक्त किया गया है। उन्होंने किनका स्थान लिया? संजीव चड्डा का स्थान लिया है। देखो बात है बैंक ऑफ बड़ौदा की, इसकी स्थापना होती है 1908 में, हेडक्वार्टर है वडोदरा गुजरात में। और किन दो बैंकों का विलय हुआ था बैंक ऑफ बड़ौदा में? तो आंसर होगा विजया बैंक और देना बैंक का। इसकी टैगलाइन होती है इंडियाज इंटरनेशनल बैंक। फिर बताइए, अभी हाल ही में आसिक्स, आसिक्स क्या है? ये जापान के एक स्पोर्ट्स शू बनाने वाली कंपनी है और आपसे पूछ रहे हैं अभी आसिक्स इंडिया ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया? तो आंसर होगा श्रद्धा कपूर को। तो अभी आसिक्स इंडिया ने एक्ट्रेस श्रद्धा कपूर को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में केंद्र सरकार ने वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन में भारत के स्थायी प्रतिनिधि का कार्यकाल बढ़ा दिया, नाम बताओ। ब्रजेंद्र नवनीत। तो वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन में जो भारत के स्थायी प्रतिनिधि हैं वो हैं ब्रजेंद्र नवनीत और अभी केंद्र सरकार ने इनका कार्यकाल 9 महीने के लिए बढ़ा दिया है। तो नाम न्यूज में है तो ध्यान रखना। और इसी तरह एक प्रश्न और बनेगा कि संयुक्त राष्ट्र यानी कि यूनाइटेड नेशन में भारत की स्थायी प्रतिनिधि परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव कौन है? तो आंसर होगा रुचिरा कंबोज। फिर बताइए, अभी हाल ही में किसने छठी युवा महिला राष्ट्र मुक्केबाजी चैंपियनशिप को जीता? तो आंसर होगा हरियाणा ने। तो युवा महिला राष्ट्रीय चैंपियनशिप 2023, इस बार ये इसका छठवां संस्करण था जो कि कहाँ हुआ? मध्य प्रदेश के भोपाल में, और इसको जीत लिया हरियाणा ने। हरियाणा ने 8 गोल्ड 1 ब्रॉन्ज मेडल के साथ इस चैंपियनशिप को जीता है। इसमें दूसरे स्थान पर उत्तराखंड रहा, 3 गोल्ड और 1 सिल्वर के साथ, और तीसरे पे दिल्ली था। आपको याद है अभी पुरुषों की विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप हुई थी ताशकंद उज्बेकिस्तान में, उसमें भारत ने 3 ब्रॉन्ज जीते थे और पदक तालिका में भारत चौथे स्थान पे था।
फिर बताइए, अभी हाल ही में वरिष्ठ पुरुष चयन समिति का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा अजित आगरकर को। तो याद रखना भी बीसीसीआई ने अजित आगरकर को सीनियर पुरुष चयन समिति का अध्यक्ष नियुक्त किया है। तो इस प्रश्न में आपसे पूछ रहे हैं, हाल ही में जिमेक्स 2023 अभ्यास का आयोजन ये कहां पे किया गया? तो आंसर होगा विशाखापत्तनम में। तो हम बात कर रहे हैं यहाँ पे जिमेक्स एक्सरसाइज की, तो ये किन किन के बीच होता है? तो जे मतलब जापान, आई मतलब India, Japan India maritime exercise. तो ये एक नेवल एक्सरसाइज है। इस बार ये इसका सातवां संस्करण है, जो कहां पे हुआ? विशाखापत्तनम में हुआ। ये पॉइंट्स याद रखना। और फिर बताइए, अभी हाल ही में किसे बास्केटबॉल फेडरेशन ऑफ इंडिया का अध्यक्ष चुना गया? तो आंसर होगा आधव अर्जुन को। तो आधव अर्जुन ये तमिलनाडु बास्केटबॉल एसोसिएशन के अध्यक्ष हैं और अभी इन्हीं को बास्केटबॉल फेडरेशन ऑफ इंडिया का अध्यक्ष चुना गया है। जबकि पूर्व खिलाड़ी और मध्य प्रदेश बास्केटबॉल एसोसिएशन के जो अध्यक्ष हैं कुलविंदर सिंह गिल, इनको इसका महासचिव चुना गया। और इसी से संबंधित एक करंट अफेयर्स का प्रश्न आपको रिवाइज करा रहा हूं, ध्यान से सुनना। डॉक्टर के गोविंदराज का नाम आपने सुना था ना, पढ़ा था हमने, जिन्हें अभी international basketball federation of Asia का अध्यक्ष चुना गया था। तो वो नाम भी याद रखना, उसको मत भूलना। वैसे इंटरनेशनल बास्केटबॉल फेडरेशन का हेडक्वार्टर कहां पर है? मीज, स्विट्जरलैंड में। फिर बताइए, अभी हाल ही में यूक्लिड स्पेस टेलीस्कोप किसने लॉन्च किया? तो आंसर होगा यूरोपियन स्पेस एजेंसी ने। तो अभी यूरोपियन स्पेस एजेंसी ने यूक्लिड स्पेस टेलीस्कोप को लॉन्च किया है। और किससे लॉन्च किया? तो स्पेस एक्स के फाल्कन 9 रॉकेट से। कहाँ से? फ्लोरिडा से इसको लॉन्च किया गया। क्यों लॉन्च किया, क्या उद्देश्य है? तो डार्क एनर्जी और डार्क मैटर की स्टडी करने के लिए इसको लॉन्च किया गया है अंतरिक्ष में। और इस टेलीस्कोप का नाम फादर ऑफ ज्योमेट्री कहे जाने वाले यूक्लिड के नाम पे रखा गया है। भाई फादर ऑफ ज्योमेट्री किसे कहा जाता है? यूक्लिड को ही कहा जाता है, और उन्हीं के नाम पे है ये यूक्लिड स्पेस टेलीस्कोप। ये टेलीस्कोप 6 साल तक काम करेगा। चलिए फिर बताइए, हाल ही में यूके के द्वारा किसे हाथी परिवार पर्यावरण पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा कार्तिकी गोंजाल्विस को। अच्छा, आपको याद है अभी 2023 के ऑस्कर अवार्ड्स, जो कि इसका नाइन्टी फिफ्थ नंबर का संस्करण था, ये भारत में बात करें तो भारत के एक तो जो आर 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 मूवी का गाना है नाटू नाटू, उस सॉन्ग को मिला था बेस्ट सॉन्ग के कैटेगरी में। और उस सॉन्ग के म्यूजिक डायरेक्टर का नाम भी याद रखना एम एम कीरावनी है। चलो बताओ अभी एम एम कीरावनी को कौन सा पद्म पुरस्कार मिला? ये प्रश्न मैंने आपसे पूछ लिया, चलो उत्तर दो इसका। तो एक तो ये नाटू नाटू सॉन्ग हो गया, इसके अलावा एक शॉर्ट डॉक्यूमेंट्री भी थी द एलिफेंट विस्पर्स, कई बार बताया मैंने आपको, और इसी के डायरेक्टर थे कार्तिकी गोंजाल्विस। तो अभी उन्हीं को यूके के सम्राट चार्ल्स तृतीय ने हाथी परिवार पर्यावरण पुरस्कार से सम्मानित किया है। फिर बताइए, हाल ही में प्रथम अंतर्राष्ट्रीय हरित हाइड्रोजन सम्मेलन का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो आंसर होगा नई दिल्ली में। तो पहला अंतर्राष्ट्रीय हरित हाइड्रोजन सम्मेलन है ये, जो अभी नई दिल्ली में हुआ, 5 जुलाई को हुआ। तो इसका उद्देश्य है हरित हाइड्रोजन इकोसिस्टम स्थापित करना और हरित हाइड्रोजन के माध्यम से डीकार्बनाइजेशन के लिए वैश्विक लक्ष्यों को हासिल करना। वैसे हमारा लक्ष्य क्या है नेट जीरो कार्बन उत्सर्जन का? तो आंसर होगा 2070 है। तो ये तो हो गया हमारा पहला अंतर्राष्ट्रीय हरित हाइड्रोजन सम्मेलन, कहाँ पे? नई दिल्ली में। फिर बताइए, हाल ही में किस राज्य में देश के पहले सहकारी संचालित सैनिक स्कूल की नींव रखी गई? तो आंसर होगा गुजरात में। तो गुजरात के मेहसाणा में देश का पहला सहकारी संचालित सैनिक स्कूल की आधारशिला भी रखी गई है। किसने रखी? हमारे केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने। फिर बताइए, अभी हाल ही में किस राज्य या यूनियन टेरिटरी ने भारत का पहला टेली मानस चैटबॉट लॉन्च किया? तो आंसर होगा जम्मू कश्मीर। तो जम्मू कश्मीर ने भारत का पहला टेली मानस चैटबॉट लॉन्च किया है। यहाँ टेली मानस में इसकी फुल फॉर्म हो गई mental health assistance and networking across states. तो अभी इसे श्रीनगर में मानसिक स्वास्थ्य और गैर संचारी रोगों पर जम्मू कश्मीर हेल्थ कॉन्क्लेव के दौरान लॉन्च किया गया। ये चैटबॉट संकटग्रस्त लोगों के साथ तुरंत बातचीत शुरू करेगा। चलिए फिर बताइए, अभी हमारे जो केंद्रीय गृह मंत्री हैं उन्होंने कहां पर अक्षर रिवर क्रूज को लॉन्च किया? तो आंसर होगा गुजरात। तो हमारे जो होम मिनिस्टर हैं अमित शाह, अभी इन्होंने अक्षर रिवर क्रूज को लॉन्च किया, कहां पे? साबरमती रिवर फ्रंट अहमदाबाद में। और इस अक्षर रिवर क्रूज की बात करें तो लंबाई इसकी 30 मीटर है, लगभग 165 पैसेंजर्स इसमें बैठ सकते हैं, यानी कि कैपेसिटी है इतनी की। और दुनिया की सबसे लंबी नदी क्रूज सेवा भी आपको याद आई होगी, गंगा विलास उसका नाम है, वाराणसी और डिब्रूगढ़ के बीच में चल रही है। और एमवी एक्सप्रेस का नाम भी याद है क्या? ये भारत का पहला अंतर्राष्ट्रीय क्रूज है जो कि चेन्नई से श्रीलंका के लिए रवाना हुआ था। चलिए फिर बताइए, हाल ही में ग्रामीण विकास मंत्रालय ने महिला सेल्फ हेल्प ग्रुप के उत्पादों को बेचने के लिए, उनके प्रोडक्ट्स को बेचने के लिए अभी कौन सा मोबाइल Application लॉन्च किया? तो आंसर होगा ई सरस Application. तो रूरल मिनिस्ट्री यानी कि ग्रामीण विकास मंत्रालय ने महिलाओं के स्वयं सहायता समूहों, सेल्फ हेल्प ग्रुप्स के बनाए गए उत्पादों, उनके जो प्रोडक्ट्स हैं उनको बेचने के लिए ये मोबाइल Application इन्होंने लॉन्च किया इस मंत्रालय ने। क्या नाम है? ई सरस Application. तो इस प्रश्न में आपसे पूछ रहे हैं, अभी हाल ही में भारत के पहले वैदिक थीम पार्क का उद्घाटन कहां पे किया गया? तो आंसर होगा उत्तर प्रदेश में। तो अभी उत्तर प्रदेश के जो मुख्यमंत्री हैं योगी आदित्यनाथ, इन्होंने भारत के पहले वैदिक थीम वाले पार्क का भी उद्घाटन किया है और इस पार्क का नाम रखा है वेद वन पार्क।
ये पार्क उत्तर प्रदेश के नोएडा के सेक्टर 78 में करीब 27 करोड़ रुपए की लागत से बनाया गया है। देखो फिर अगला प्रश्न है, अभी हाल ही में भारतीय नौसेना ने किस देश के साथ मिलकर सेल्वेक्स अभ्यास का आयोजन किया? तो आंसर होगा अमेरिका। तो यहाँ कौन सा एक्सरसाइज है ये? सेल्वेक्स एक्सरसाइज। ये एक नेवल एक्सरसाइज है, भारत और अमेरिका के बीच में हुआ। ये इसका सातवां संस्करण है। कहाँ पे हुआ? कोच्चि केरल में हुआ और इसमें भारत के आईएनएस निरीक्षक ने हिस्सा लिया। अच्छा, पहले हम बात कर लें कि भारत और अमेरिका के बीच में और कौन-कौन सी एक्सरसाइज होती है। देखो, अमेरिका के साथ हम वज्र प्रहार एक्सरसाइज करते हैं, युद्ध अभ्यास हम करते हैं, टाइगर ट्रियम्फ करते हैं, कोप इंडिया करते हैं, संगम एक्सरसाइज हमने किया, मालाबार एक्सरसाइज तो क्वाड देशों के बीच में होती है, और अमेरिका के साथ अभी हमने तरकश एक्सरसाइज भी किया था। चलिए फिर बताइए, हाल ही में F I H hockey pro league 2022-23 season की चैंपियन कौन सी टीम बन गई? तो आंसर होगा नीदरलैंड। तो F I H hockey pro league 2022-23 की बात हो रही है, इसको जीत लिया है नीदरलैंड ने। किसे हराया? ग्रेट ब्रिटेन को, और इसमें भारत चौथे स्थान पर रहा। और बता दूं, नीदरलैंड इस खिताब के साथ पुरुषों की प्रतियोगिता में दूसरा खिताब जीतने वाली पहली टीम बन गई है। और इसमें भारत के कप्तान Harmanpreet Singh F I H pro league 2022-23 में 18 गोल के साथ टॉप स्कोरर रहे। हाल ही में एकमारा परियोजना ये कहां पे शुरू की गई? तो आंसर होगा उड़ीसा में। तो अभी उड़ीसा के जो मुख्यमंत्री हैं नवीन पटनायक, इन्होंने अभी एकमारा परियोजना को शुरू किया है। कहां पे शुरू किया? भुवनेश्वर में। भुवनेश्वर में जो लिंगराज मंदिर है वहां पे, जिसका उद्देश्य क्या है इस योजना का? उड़ीसा के प्राचीन मंदिरों का विकास करना। और इसमें कितना खर्चा होगा, या यूं कहूं ये परियोजना कितने करोड़ रुपए की है? 280 करोड़ रुपए की, मतलब 280 करोड़ रुपए इसमें खर्च किए जाएंगे। एक्चुअली में भुवनेश्वर का पुराना नाम है एकम्र, और उसी के नाम पे ये परियोजना का नाम रखा है एकमारा परियोजना। और वैसे उड़ीसा का पुराना नाम क्या है? कलिंग, और इसी के नाम पे यहाँ पे कलिंगा स्टेडियम आपको मिलेगा। अब बात चलिए फिर बताइए, हाल ही में किस राज्य सरकार ने प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना की बीमा राशि को 5 लाख रुपए से बढ़ा के 10 लाख रुपए करने की घोषणा की? तो आंसर होगा गुजरात। तो अभी गुजरात सरकार ने प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के तहत बीमा कवर राशि को दोगुना कर दिया। मतलब अब इस योजना के लाभार्थियों को 5 लाख रुपए की जगह 10 लाख रुपए का बीमा कवर दिया जाएगा। प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना, जिसको आयुष्मान भारत योजना भी कहते हैं, शुरू होती है 2018 में। इसमें आर्थिक रूप से कमजोर लोगों को स्वास्थ्य बीमा मुहैया कराया जाता है। अच्छा, आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताओ कि एक सबसे बड़ी स्वास्थ्य बीमा योजना है जिसका नाम है चिरंजीवी योजना, ये किस राज्य की है और उसमें बीमा राशि को बढ़ा के कितना रुपया कर दिया गया है, ये बताओ। फिर बताइए, अभी हाल ही में मेरा बिल मेरा अधिकार योजना को किस राज्य में शुरू किया गया? तो आंसर होगा हरियाणा में। तो अभी 1 जुलाई 2023 को हरियाणा के जो उप मुख्यमंत्री हैं दुष्यंत चौटाला, इन्होंने गुरुग्राम में इस मेरा बिल मेरा अधिकार योजना को शुरू किया। एक्चुअली में अभी जीएसटी लागू होने की छठी वर्षगांठ के अवसर पर करदाताओं को प्रोत्साहित करने के उद्देश्य से इसे शुरू किया गया। जीएसटी दिवस मनाते हैं ना हम 1 जुलाई को। अच्छा, इसमें करना क्या होगा? तो इसमें उपभोक्ताओं को खरीदारी के वक्त बिल लेना होगा दुकानदार से और उस बिल को पोर्टल पर अपलोड करना होगा। इसके बाद ड्रॉ निकाला जाएगा और उपभोक्ताओं को 30 करोड़ रुपए के इनाम दिए जाएंगे। तो क्या है, सरकार बड़ी चंट चालाक है, वो इनाम का चक्कर देगी आपको, और चलो इनाम के चक्कर में ही सही, वो ये सोचती है कि इनाम के चक्कर में ही सही जो ग्राहक हैं, जो उपभोक्ता हैं, उनमें सामान खरीदते समय बिल मांगने की आदत विकसित होगी। आप फिर बताइए, हाल ही में किसने माइक्रो ब्लॉगिंग प्लेटफॉर्म है थ्रेड्स, इसको लॉन्च किया? तो आंसर होगा मेटा ने। तो अभी सोशल नेटवर्किंग प्लेटफॉर्म है मेटा, यानी कि जिसका पहले नाम फेसबुक था, इसने अपना नया माइक्रो ब्लॉगिंग प्लेटफॉर्म थ्रेड को लॉन्च किया है। मतलब जैसे ट्विटर है ना, उसी की तरह से ये भी आप कह सकते हो, मेटा ने ट्विटर को काउंटर करने के लिए, उसे टक्कर देने के लिए ये थ्रेड नाम से एक प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है। आप इसमें टेक्स्ट मैसेज हो गए, फोटोज हो गए, 5 मिनट तक का वीडियो या कोई भी लिंक वगैरह आप शेयर कर सकते हो इसमें। तो थ्रेड को लॉन्च किया है मेटा ने। फिर बताइए, अभी हाल ही में विश्व निवेश रिपोर्ट 2023 को किसने जारी किया? तो आंसर होगा अंकटाड ने। रिपोर्ट का नाम है वर्ल्ड इन्वेस्टमेंट रिपोर्ट, जारी किया अंकटाड ने। और इस रिपोर्ट में ये बताया गया है कि किस देश में कितना इन्वेस्टमेंट आया है, निवेश आया है। और क्या बताया इसमें, और इसमें ये बताया कि जो डेवलप्ड देश हो चुके हैं जैसे कि अमेरिका वगैरह, तो जो भी आपके डेवलप्ड कंट्रीज हैं वहाँ पे एफडीआई में 37% की कमी देखी गई है। और जो डेवलपिंग यानी कि विकासशील देश हैं उनमें 4% की वृद्धि देखी गई है एफडीआई के मामले में। सबसे ज़्यादा एफडीआई कहाँ आया फिर भी आप देखोगे तो अमेरिका में, दूसरे नंबर पे चाइना है, और भारत, भारत इसमें 8वें स्थान पर है। और भारत में देखा गया कि 49 बिलियन डॉलर का एफडीआई आया। एफडीआई मतलब फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट। और ये जो 49 बिलियन डॉलर है ये पिछले से, पिछले साल से ज़्यादा है। आप कह सकते हो प्रतिशत में 10% की वृद्धि हुई है भारत में। अच्छा, अंकटाड मतलब United Nation Conference on Trade and Development, स्थापना होती है 1964 में, हेडक्वार्टर है जेनेवा स्विट्जरलैंड में। और अभी अंकटाड की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी थी? रेबेका ग्रिन्सपन बनी थी। ध्यान रखना, ये भी बढ़ते आगे। फिर बताइए, हाल ही में जेंस स्टोल्टेनबर्ग को किस संगठन का फिर से महासचिव चुना गया? तो आंसर होगा नाटो। तो अभी नाटो के जो महासचिव हैं जेंस स्टोल्टेनबर्ग, जिनको अभी एक बार फिर से नाटो का महासचिव नियुक्त किया गया है, जेंस स्टोल्टेनबर्ग। वैसे आपको बता दूं ये नॉर्वे के पूर्व प्रधानमंत्री भी रह चुके हैं और दो।
ये पहली बार नाटो के महासचिव सेक्रेटरी जनरल बने थे। देखो नाटो की फुल फॉर्म क्या होती है? नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन। स्थापना होती है 1949 में, हेडक्वार्टर हो गया ब्रुसेल बेल्जियम में। वैसे अब इसके 31 मेंबर देश हो चुके हैं। इकतीसवां कौन सा बना? फिनलैंड बना। अभी नाटो ने काफी एक्सरसाइजें की हैं, जैसे कि आर्कटिक सैन्य अभ्यास का आयोजन किया कहाँ पे? इसके नवीनतम सदस्य देश यानी कि फिनलैंड में। और अभी साइबर सुरक्षा अभ्यास लॉक्ड शील्ड का आयोजन भी किया नाटो ने, कहाँ पे? एस्टोनिया में। तो ये पॉइंट्स भी ध्यान रखना आप। तो इस प्रश्न में आपसे पूछ रहे हैं कौन सा देश 2024 में जी ट्वेंटी की अध्यक्षता करेगा? तो आंसर होगा ब्राजील। वैसे आपको पता है 2023 में भारत जी ट्वेंटी की अध्यक्षता कर रहा है। इस बार कौन सा संस्करण है? तो 18वां। और इस बार थीम क्या है? वासुदेव कुटुंबकम। इंग्लिश में बोलोगे तो one earth one family one future. और इसमें शेरपा बनाया गया है अमिताभ कांत को। तो अभी इसका जो स्टार्टअप 20 शिखर सम्मेलन हुआ गुरुग्राम में, वहीं हमने ब्राजील को मशाल सौंप दी है। तो मशाल सौंपने का अर्थ यही हुआ कि अगले साल यानी कि 2024 में इसकी अध्यक्षता यानी कि जी ट्वेंटी की अध्यक्षता ये ब्राजील कर रहा है। और 2022 में किसने की थी? इंडोनेशिया ने। वैसे अभी 2023 में इंडोनेशिया के पास किसकी अध्यक्षता है? आसियान की। जी ट्वेंटी में 19 देश हैं और एक यूरोपियन यूनियन है। इसका हेडक्वार्टर, हेडक्वार्टर इसका कहीं भी नहीं है। फिर बताइए, हाल ही में महिला सम्मान बचत प्रमाण पत्र योजना शुरू करने वाला पहला बैंक कौन सा बन गया? तो आंसर होगा बैंक ऑफ इंडिया। तो बात कर रहे हैं महिला सम्मान बचत प्रमाण पत्र योजना की, जिसकी घोषणा हमारी वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण जी ने की थी 1 फरवरी 2023 को। तो ये जो योजना है ये 2 वर्षों के लिए है, यानी कि 2024 और 2025 के लिए। इसमें आप मिनिमम 1000 रुपये और मैक्सिमम 2 लाख रुपए जमा करा सकते हो, जिसके बदले में आपको कितना प्रतिशत ब्याज मिलेगा? 7.5% का। और अभी इस योजना को शुरू करने वाला पहला बैंक कौन सा बना? बैंक ऑफ इंडिया बना। तो इंपॉर्टेंट प्रश्न है। बैंक ऑफ इंडिया के स्टैटिक देख लो। स्थापना होती है 1906 में, मुंबई में हेडक्वार्टर है। और हाँ, अभी इसके नए एमडी सीईओ बने थे, नाम क्या है? रजनीश कर्नाटक। सुना सुना लग रहा है नाम। और इसकी टैगलाइन होती है रिलेशनशिप बियॉन्ड बैंकिंग। चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में ईपीआर क्रेडिट पाने वाला देश का पहला नगरीय निकाय कौन सा है? तो आंसर होगा इंदौर। ईपीआर मतलब एक्सटेंडेड प्रोडक्टिव रेस्पॉन्सिबिलिटी। तो अभी इंदौर नगर निगम प्रतिबंधित सिंगल यूज प्लास्टिक वस्तुओं के पुनर्चक्रण यानी कि रिसाइकलिंग के लिए ईपीआर क्रेडिट पाने वाला देश का पहला नगर निगम बन गया है। मतलब क्या हुआ?
अगर किसी भी चीज़ का प्रोडक्शन हो रहा है, उसका उत्पादन हो रहा है और उसका जो भी प्रोडक्शन करने वाला है, मतलब उसका जो भी निर्माता है, वो उत्पाद बनाने वाला जो भी है, तो उसकी जिम्मेदारी को उपभोक्ता चरण तक बढ़ा दिया गया है कि कंज्यूमर के उस उत्पाद को यूज़ करने के बाद, उस प्रोडक्ट को यूज़ करने के बाद जो भी वेस्ट बचेगा उसका मैनेजमेंट आपको करना होगा। ये निर्माता की जिम्मेदारी होगी। यही इसका मतलब हो गया। तो आपके प्रश्न आएगा एग्जाम में तो कैसे आएगा, वहां तो मतलब नहीं पूछेगा, तो ऐसे याद रखना प्रश्न की फॉर्म में कि ईपीआर क्रेडिट पाने वाला देश का पहला नगरीय निकाय बन गया इंदौर। मतलब मैंने आपको समझा दिया अंदर की बात। अभी एक प्रश्न मैं आपसे और पूछूं तो सीबीडीसी का इस्तेमाल करने वाला पहला नगर निगम कौन सा बना? सीबीडीसी मतलब सेंट्रल बैंक डिजिटल करेंसी है, तो इसकी फुल फॉर्म हो गई। सिंपल शब्दों में बोलूँ तो ई रुपया, तो आंसर होगा पटना नगर निगम। और ग्रीन बॉन्ड जारी करने वाला पहला नगर निगम ये बना था गाजियाबाद, दूसरा था इंदौर। फिर बताइए अभी हाल ही में किस राज्य ने मो जंगल जामी योजना शुरू की है? तो आंसर होगा उड़ीसा ने। देखो मैंने आपको हमेशा बताया ना, एग्जाम में कोई भी योजना अगर आती है और वो मो से शुरू होती है तो उसका उत्तर होगा आपका उड़ीसा। उसी तरह से अगर कोई योजना है जो जगन्नाथ से शुरू होती है तो फिर उसका उत्तर होगा आंध्र प्रदेश। तो यहाँ पे इसका तो उत्तर हो गया उड़ीसा। अब बात करें कि क्या है इसमें, तो राज्य के आदिवासी समुदायों के वन अधिकारों को बढ़ावा देने के लिए ये योजना शुरू की है उड़ीसा सरकार ने, जिसका नाम है मो जंगल जामी योजना। चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय खगोलीय संघ ने किस भारतीय के नाम पर एक छोटे ग्रह का नाम रखा है? तो आंसर होगा अश्विन शेखर। इंग्लिश में इसे बोलेंगे तो इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन, जिसकी स्थापना होती है 1919 में, हेडक्वार्टर है पेरिस फ्रांस में। और इसने अभी भारत के पहले पेशेवर उल्का वैज्ञानिक अश्विन शेखर के सम्मान में उनके नाम पर एक छोटे ग्रह का नाम रखा है। और आपको बता दूं कि केवल 5 ही ऐसे भारतीय हैं जिनको इस तरह का सम्मान मिला है। उन भारतीयों के नाम भी आपको बता दूं, जिसमें से कुछ के नाम तो आप जानते होंगे, जैसे कि वैज्ञानिक सी वी रमन, सुब्रमण्यम चंद्रशेखर, श्रीनिवास रामानुजन, विक्रम साराभाई और एक थे कल्लाट वेणु बप्पू। और अब ये एक और भारतीय को मिल गया है ये सम्मान, उनका नाम भी इंपॉर्टेंट हो गया अब हमारे लिए, अश्विन शेखर इनका नाम है। अच्छा, अगर मैं आपसे पूछूं कि भारत के पहले उपग्रह का नाम किसके नाम पर रखा गया था, उपग्रह मतलब सैटेलाइट, तो आंसर होगा आर्यभट्ट। फिर बताइए, हाल ही में एसोचैम बिजनेस एक्सीलेंस अवार्ड 2023 में employer brand of the year award का खिताब किसने जीता? तो आंसर होगा राष्ट्रीय खनिज विकास निगम, नेशनल मिनरल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन ने। शॉर्ट में बोलेंगे एनएमडीसी। और अभी इसको कोलकाता में एसोचैम बिजनेस एक्सीलेंस अवार्ड 2023 में 2 पुरस्कारों से सम्मानित किया गया। यहाँ तो मैंने आपको एक ही पुरस्कार बताया है, और तो वो दूसरा पुरस्कार कौन सा है? खनिज विकास पुरस्कार, मिनरल डेवलपमेंट अवार्ड। और एक मैंने आपको बता दिया Employer brand of the year का अवार्ड मिला इसे। और इसे ये पुरस्कार खनन क्षेत्र में महत्वपूर्ण योगदान के लिए दिया गया है। एनएमडीसी की बात करें यानी कि नेशनल मिनरल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन, राष्ट्रीय खनिज विकास निगम, ये एक नवरत्न कंपनी है। अब मेरे प्रश्न का उत्तर दो पहला तो कि भारत में कितनी महारत्न और कितनी नवरत्न कंपनी अभी लेटेस्ट कौन सी बनी है। और ये जो एनएमडीसी है ये नवरत्न कंपनी है जो स्टील मंत्रालय के अंतर्गत काम करती है। चलिए फिर बताइए, अगस्त 2023 में भारत अफ्रीका अंतर्राष्ट्रीय मोटा अनाज सम्मेलन का आयोजन कहाँ पे किया जाएगा? तो आंसर होगा केन्या में। तो भारत अफ्रीका अंतर्राष्ट्रीय मोटा अनाज सम्मेलन कब से कब तक? 30 और 31 अगस्त 2023 को। कहाँ पे? केन्या के नैरोबी में। और इस सम्मेलन का मुख्य उद्देश्य है मोटे अनाज को दुनिया के उभरते स्मार्ट फूड के रूप में प्रेजेंट करना और उसके प्रति लोगों में जागरूकता फैलाना ही इस सम्मेलन का मेन उद्देश्य है। मोटे अनाज से याद आ गया होगा, यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ने 2023 को मोटे अनाज का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष घोषित किया, यानी कि बाजरे का वर्ष, यानी कि ईयर ऑफ मिलेट्स। और बाजरे को हम क्या कहते हैं अब? श्री अन्न कहते हैं। और जो भारतीय बाजरा अनुसंधान केंद्र है हैदराबाद में, उसे इसके लिए उत्कृष्टता केंद्र के रूप में घोषित किया गया था। और नई दिल्ली में कृषि मंत्री ने अपनी तरह का पहला मिलेट्स एक्सपीरियंस सेंटर भी लॉन्च किया था। ध्यान रखना ये पॉइंट्स भी। बढ़ते हैं आगे। तो इस प्रश्न में आपसे पूछ रहे हैं, अभी हाल ही में कौन संयुक्त राष्ट्र को 3 बार संबोधित करने वाली पहली भारतीय बन गई है? तो आंसर होगा दीपिका देशवाल। तो दीपिका देशवाल ये अभी न्यूयॉर्क शहर में संयुक्त राष्ट्र मुख्यालय में भाषण देने वाली पहली और सबसे कम उम्र की भारतीय लड़की बन गई है। अभी महिलाओं के अधिकारों और मानवाधिकारों पर भाषण देने के लिए उन्हें तीसरी बार संयुक्त राष्ट्र के द्वारा आमंत्रित किया गया था। इससे पहले दीपिका देशवाल ने कोविड नाइन्टीन महामारी के दौरान अपनी निस्वार्थ सार्वजनिक सेवा के लिए Guinness book of world records में अपना नाम भी दर्ज करवाया था। तो ये दीपिका देशवाल का नाम याद रखना। और संयुक्त राष्ट्र यानी कि यूनाइटेड नेशन की बात करें तो स्थापना होती है 24 अक्टूबर 1945, न्यूयॉर्क में हेडक्वार्टर हो गया, सेक्रेटरी जनरल है एंटोनियो गुतेरेस। फिर बताइए, अभी जुलाई 2023 में किस टीम ने 13वीं हॉकी इंडिया जूनियर महिला राष्ट्रीय चैंपियनशिप को जीता? तो आंसर होगा मध्य प्रदेश। तो बात कर रहे हैं 13वीं hockey India junior women's national championship 2023 की। इसको मध्य प्रदेश ने जीत लिया है, मध्य प्रदेश ने। और किसको हराया या उपविजेता कौन रहा? तो आंसर होगा झारखंड। और इसमें आप कह सकते हो कि मध्य प्रदेश के लिए एकमात्र गोल किया है।
गुरमेल कौर ने। चलिए बताइए, अभी हाल ही में किस भारतीय को यूक्रेन पर संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद के जांच आयोग का सदस्य नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा वृंदा ग्रोवर को। तो अधिवक्ता वृंदा ग्रोवर को 2022 में संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद के द्वारा यूक्रेन पर स्थापित स्वतंत्र अंतर्राष्ट्रीय जांच आयोग का सदस्य नियुक्त किया गया है। वे 1989 से भारत के सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट और ट्रायल कोर्ट में एक स्वतंत्र वकील के रूप में अभ्यास कर रही हैं। और आपको बता दूं कि वे 2013 की टाइम मैगजीन की एक रिपोर्ट में दुनिया के 100 सबसे प्रभावशाली लोगों की सूची में भी शामिल की गई थी। फिर बताइए, अभी हाल ही में बेहतर दक्षता और कम उत्सर्जन के लिए एलिवेटेड टैक्सीवे प्रणाली लागू करने वाला भारत का पहला हवाई अड्डा कौन सा बन गया है? तो आंसर होगा इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट। अब इस प्रश्न को मैं बिल्कुल सिंपल भाषा में आपको समझाता हूँ और इसको मैं मैप से आपको समझाता हूँ, आपको आसानी से क्लियर हो जाएगा। ये आपके इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट का मैप हो गया। अब देखो होता क्या है, जैसे कि आपका एरोप्लेन इस रनवे पे उतरता है, अब उसे यहाँ से सवारियों को लेकर के टर्मिनल 1 पे जाना है, तो फिर उसे ये वाला रास्ता अपनाना पड़ता था अभी तक, और ये बहुत लंबा रास्ता होता है, यहाँ पे उसे उड़ के नहीं जाना है, चल के जाना होता है टैक्सी की तरह, जिसमें यात्रियों को यहाँ से वहाँ तक पहुँचने में करीब 25 से 30 मिनट लग जाते हैं, आधा घंटा ख़राब हो जाता है उनका, यूँ समझो। और भाई एरोप्लेन चल के जा रहा है तो कार्बन उत्सर्जन भी होता है, कार्बन एमिशन भी होता है। तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने यहाँ से इसका शॉर्टकट बना दिया और यहाँ आप देख रहे होंगे यही है एलिवेटेड टैक्सीवे, इसे कहा है एलिवेटेड टैक्सीवे इस शॉर्टकट को। तो अब क्या होगा, एरोप्लेन यहाँ पे उतरेगा तो अब वो इतना लंबा पाथ घूम करके टर्मिनल 1 पे नहीं जाएगा, यहीं से ये एलिवेटेड टैक्सीवे पे होकर के डायरेक्ट वहाँ पे निकल जाएगा। इसकी लंबाई की बात करें तो 2.1 किलोमीटर ये लंबा है और यहाँ से यहाँ जाने में केवल इसको 10 मिनट लगेंगे। पहले कितने लगते थे, 25 से 30 मिनट लगते थे। इससे यात्रियों का समय भी बचेगा, हमारा पेट्रोल भी खर्च कम होगा, जो भी एरोप्लेन है उनका पेट्रोल भी खर्च कम होगा, और उससे भी बड़ी बात कार्बन एमिशन कम होगा। और आप यहाँ पे देखोगे इसकी खास बात यह है कि ये जो एलिवेटेड है, ये जो टैक्सी वे है, ये एलिवेट, एलिवेटेड मतलब उठा हुआ है, मतलब ऊपर से निकलेगा एरोप्लेन और नीचे से जो नॉर्मल गाड़ियां हैं वो आती जाती रहेंगी। तो याद रखना, अपनी तरह के पहले एलिवेटेड टैक्सीवे वाला भारत का पहला हवाई अड्डा बन गया है ये इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट। उम्मीद करूंगा आपको समझ में आ गया होगा। फिर बताइए, अभी हाल ही में Maya Modi Azad Dalit politics in the time of Hindutva नाम की बुक को किसने लिखा? तो आंसर होगा सुधा पाई और सज्जन कुमार ने। तो इन दोनों ने मिलकर के इस बुक को लिखा है जिसका नाम है Maya Modi Azad Dalit politics in the times of Hindutva. तो इस प्रश्न में आपसे पूछ रहे हैं, अभी हाल ही में किस राज्य में अंत्योदय श्रमिक सुरक्षा योजना ये लॉन्च की गई? तो आंसर होगा गुजरात में। तो अभी गुजरात के जो मुख्यमंत्री है भूपेंद्र यादव।
उन्होंने श्रमिकों के लिए अंत्योदय श्रमिक सुरक्षा योजना को भी शुरू किया है। वैसे अभी इसे पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर ही लॉन्च किया गया है और जो श्रमिक ई श्रम पोर्टल पर पंजीकृत यानी कि रजिस्टर्ड हैं उन्हें ही इस योजना का फायदा मिलेगा। और याद रखना, इस तरह गुजरात श्रमिकों के लाभ के लिए इस अनूठी योजना को प्रयोग आधार पर यानी कि एक्सपेरिमेंटल बेसिस पे यानी कि प्रैक्टिकली शुरू करने वाला देश का पहला राज्य बन गया है। अब है क्या फायदा इसका? तो इसमें 289 और 499 रुपीस के प्रीमियम में श्रमिकों को मृत्यु या आंशिक विकलांगता की स्थिति में सहायता मिलेगी सरकार की ओर से। मतलब अगर उस श्रमिक की मृत्यु हो जाती है तो उसका जो भी उत्तराधिकारी, जो भी उसका बेटा होगा, जो भी उसके परिवार वाले होंगे, उनको सरकार की तरफ से 10 लाख रुपए मिलेंगे। लेकिन अगर श्रमिक विकलांग हो जाता है, मतलब उसकी मृत्यु नहीं होती, वो विकलांग हो जाता है, तो फिर उस श्रमिक को ही 10 लाख रुपए दिए जाएंगे। पर मृत्यु के केस में 10 लाख रुपए तो मिलेंगे ही सही, उसके अलावा उसके बच्चों को 1 लाख रुपए की शिक्षा सहायता भी दी जाएगी। ये फर्क रहेगा। अच्छा चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में 100% बीमाकृत होने वाला तेलंगाना का पहला गांव कौन सा बन गया? तो आंसर होगा मुखरा। तो तेलंगाना में आदिलाबाद जिले का एक गांव है मुखरा, जो 100% बीमाकृत होने वाला राज्य का पहला गांव बन गया है। मतलब गांव के हर परिवार का बीमा हो रखा है। फिर बताइए, हाल ही में यूरोपियन यूनियन के पहले खुले तौर पर समलैंगिक राष्ट्रपति के रूप में किसने शपथ ली है? तो आंसर होगा एडगर्स रिंकेविक्स। अच्छा, एक सच्ची बात बताऊं इस प्रश्न की, तो ये जो नाम है ना, ये आप ऑलरेडी याद कर चुके हो। हमने करंट अफेयर्स में एक अपॉइंटमेंट पढ़ा था, वहां पे आपने इनका नाम पढ़ा था, याद आया? एक बाल्टिक कंट्री है, बाल्टिक देश है जिसका नाम है लातविया, जिसके अभी प्रेसिडेंट बने थे उन वो यही तो थे, एडगर्स रिंकेविक्स। अब तो आपको याद आ गया होगा। और अभी इनको ही यूरोपियन यूनियन के राष्ट्रपति के रूप में भी चुन लिया गया है, या यूं कहूं कि यूरोपियन यूनियन के सदस्य राज्य के पहले खुले तौर पर समलैंगिक राष्ट्रपति बने हैं ये। और किस देश के हैं ये राष्ट्रपति वैसे? लातविया के। लातविया की कैपिटल जरूर याद रखना, रीगा है, करेंसी तो यूरो है ही सही। अच्छा, बाल्टिक कंट्रीज मैंने बोला आपको, बाल्टिक कंट्रीज कौन कौन सी है? एक तो ये हो गया लातविया, एक एस्टोनिया हो गया और एक लिथुआनिया हो गया, ये ध्यान रखना। चलिए फिर बताइए, हाल ही में विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा 11 जुलाई को। तो वैश्विक जनसंख्या वृद्धि से जुड़ी चुनौतियों और परिणामों के बारे में जागरूकता बढ़ाने और व्यक्तियों को शिक्षित करने के उद्देश्य से ये दिन मनाया जाता है। 11 जुलाई को मनाते हैं।
Important day ये याद रखना। इस बार की थीम है unleashing the power of gender equality. वैसे थीम बड़ी है लेकिन ये आगे का हिस्सा मैंने ले लिया ताकि आपको याद रह जाए। Unleashing the power of gender equality. फिर बताइए, अभी हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय सेवा केंद्र प्राधिकरण के नए अध्यक्ष कौन बने? तो आंसर होगा के राजारमन। इसको इंग्लिश में बोलेंगे international financial services centres authority. तो अभी दूरसंचार सचिव हैं के राजारमन और इनको सरकार ने अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय सेवा केंद्र प्राधिकरण का नया अध्यक्ष बनाया है। वे इंजेती श्रीनिवास की जगह लेंगे। और I F S C A की बात करें, इसका गठन होता है अप्रैल 2020 में। हेडक्वार्टर है गिफ्ट सिटी गांधीनगर में। चलिए फिर बताइए, नवंबर 2023 में तीसरा विश्व हिंदू सम्मेलन का आयोजन कहाँ पे होगा? तो आंसर होगा बैंकॉक में। तो इस साल नवंबर में तीसरा वर्ल्ड हिंदू कांग्रेस का आयोजन होने जा रहा है। आयोजन कौन कर रहा है? वर्ल्ड हिंदू फाउंडेशन, जिसके ट्रस्टी हैं स्वामी विज्ञानानंद। अच्छा, ये तीसरा है, तो पहला कब हुआ था और कहाँ पे हुआ था? 2014 में नई दिल्ली में। दूसरा सम्मेलन 2018 में हुआ था अमेरिका के शिकागो में, और अब तीसरा हो रहा है 2023 में थाईलैंड के बैंकॉक में। चलिए फिर बताइए, बैलन डियोर पुरस्कार जीतने वाले एकमात्र स्पेनिश पुरुष फुटबॉलर कौन थे जिनका अभी हाल ही में निधन हो गया? तो आंसर होगा लुइस सोरेज। तो इनका नाम था लुइस सोरेज और इनका भी निधन हो गया। और इनका नाम इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये फुटबॉल का सबसे प्रतिष्ठित व्यक्तिगत पुरस्कार, जिसे कहते हैं बैलन डियोर, ये जीतने वाले एकमात्र पुरुष स्पेनिश व्यक्ति थे। उन्होंने 1960 में ये पुरस्कार जीता था। वे स्पेन की टीम में खेले जिसने 1964 की यूरोपीय चैंपियनशिप जीती, जो उनका पहला बड़ा खिताब था। अच्छा, मैंने यहाँ पे बोला ना कि एकमात्र पुरुष फुटबॉलर कहाँ के? स्पेन के, या यूं बोलूं कि एकमात्र स्पेनिश पुरुष फुटबॉलर थे ये, जिन्होंने ये बैलन डियोर पुरस्कार जीता था। पुरुष मैंने यहाँ पे इसलिए बोला है क्योंकि एक स्पेनिश मिडफील्डर हैं जिनका नाम आप जानते होंगे, एलेक्सिया पुटेलस, जिन्होंने दो बार महिला बैलन डियोर पुरस्कार जीता है, इसलिए वहां पे पुरुष लगाना जरूरी था। अगर मैं ऐसे बोलता कि एकमात्र स्पेनिश फुटबॉलर का निधन हो गया जिन्होंने ये पुरस्कार जीता था, आप कह दोगे कि एकमात्र थोड़ी ना है स्पेनिश, एलेक्सिया पुटेलस भी तो जीत चुकी है, वो भी दो बार, इसलिए मैंने पुरुष लगाया वहां पे। फिर बताइए, अभी हाल ही में ब्रिटिश ग्रैंड प्रिक्स 2023 का खिताब किसने जीता? तो आंसर होगा मैक्स वर्स्टैपन। तो मैक्स वर्स्टैपन, और वैसे अब तो इनकी जन्म कुंडली आपको याद हो गई होगी, इतनी बार पढ़ लिया हमने। चलो बताओ फिर, किस कंपनी के ये ड्राइवर हैं? तो रेड बुल के ड्राइवर हैं। कहाँ से हैं, कहाँ रहते हैं, नेशनलिटी क्या है? नीदरलैंड है। और अभी एक बार फिर उन्होंने ब्रिटिश ग्रैंड प्री 2023 का खिताब भी जीत लिया है।
तो ये देखो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछ रहा है कि अभी किस व्यक्ति को प्रतिष्ठित लोकमान्य तिलक पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया जाएगा? तो आंसर होगा नरेंद्र मोदी को, यानी कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, इनको प्रतिष्ठित लोकमान्य तिलक पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया जाएगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को उनके सर्वोच्च नेतृत्व और नागरिकों के बीच देशभक्ति की भावना जागृत करने के लिए उन्हें इस पुरस्कार के लिए चुना गया है। चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय मलाला दिवस ये कब मनाया गया? तो आंसर होगा 12 जुलाई को। तो हर साल 12 जुलाई को युवा कार्यकर्ता मलाला यूसुफजई के जन्मदिन के अवसर पर यह दिन मनाया जाता है। मलाला यूसुफजई की बात करें तो इनका जन्म पाकिस्तान में हुआ था 1997 में। उन्होंने 2008 में महिलाओं की शिक्षा के लिए वकालत करना शुरू किया था, लेकिन फिर 2012 में तालिबान ने उन पर हमला कर दिया था और एक गोली उनके सर को पार कर गई थी, लेकिन फिर भी वो बच गई। और फिर 2012 में पाकिस्तान सरकार ने पहली बार राष्ट्रीय युवा शांति पुरस्कार से उनको सम्मानित किया था। और फिर 2014 में वो 17 साल की उम्र में सबसे कम उम्र की नोबेल शांति पुरस्कार पाने वाली व्यक्ति बनी थी। फिर बताइए, अभी हाल ही में Vajpayee the ascent of the Hindu right 1924 to 77 नाम की बुक को किसने लिखा? तो आंसर होगा अभिषेक चौधरी ने। तो दिवंगत प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी के शुरुआती वर्षों पर, यानी कि 1924 से 1977 तक के उनके जीवन के तिरपन वर्षों के बारे में इस बुक में बताया गया है, जिसे लिखा है अभिषेक चौधरी ने। अच्छा, अटल बिहारी वाजपेयी जी के नाम पे ही एक बुक आई थी, जिसको किसने लिखा था, याद है क्या? सागरिका घोष ने लिखा था। और इनके जन्मदिन को गुड गवर्नेंस डे के रूप में भी मनाते हैं। कब? 25 दिसंबर को। चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में आईआईटी की पहली महिला निदेशक के रूप में अभी किसे नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा प्रीति अघलायम को। आपको याद है हम लोगों ने एक प्रश्न पढ़ा था कि कौन सा आईआईटी तंजानिया में अपना पहला अंतर्राष्ट्रीय परिसर स्थापित कर रहा है? तो आपने कहा था आईआईटी मद्रास। तो आईआईटी मद्रास का ये भारत के बाहर अपना पहला आईआईटी परिसर है तंजानिया में, तंजानिया अफ्रीका में है। और तंजानिया से आपको एक और इंपॉर्टेंट फैक्ट याद रखना है कि साउथ अफ्रीका की सबसे ऊंची पर्वत चोटी ये तंजानिया में ही है, जिसे माउंट किलिमंजारो कहते हैं। तो तंजानिया के जांजीबार शहर में स्थापित हुआ ये इसका परिसर और वहीं पे ये निदेशक बनी है। आप कह सकते हो कि आईआईटी की पहली महिला निदेशक बनी है प्रीति अघलायम, ऐसे प्रश्न बनेगा। चलिए फिर बताइए, हाल ही में किसने कनाडा ओपन बैडमिंटन टूर्नामेंट 2023 में पुरुष एकल का खिताब जीता? तो आंसर होगा लक्ष्य सेन। तो भारतीय बैडमिंटन प्लेयर हैं लक्ष्य सेन, जिन्होंने भी कनाडा ओपन 2023 में मेन सिंगल का टाइटल जीत लिया है। उन्होंने चाइना के ली she Feng को हराया है। चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में राष्ट्रीय मत्स्य किसान दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा 10 जुलाई को। तो भारत में मत्स्य कृषकों मछुआरों और मछली पालन से जुड़े अन्य हितधारकों के कार्य को सम्मान और समर्थन देने के लिए हर साल 10 जुलाई को नेशनल फिश फार्मर्स डे के रूप में मनाया जाता है। और 10 जुलाई को ही क्यों मनाते हैं? क्योंकि दो वैज्ञानिक थे, डॉक्टर हीरालाल चौधरी और डॉक्टर अली कुन्हा। उन्होंने 10 जुलाई उन्नीस सौ सत्तावन, 1957 को मछलियों की प्रजाति में कृत्रिम प्रजनन तकनीक की खोज की थी, इसीलिए 10 जुलाई इसीलिए 10 जुलाई को ये दिन आ, हम राष्ट्रीय मत्स्य किसान दिवस के रूप में मनाते हैं। अगर कभी साइंटिस्ट के नाम पूछ ले तो इसलिए मैंने आपको बता दिया। वैसे ज़्यादातर आपसे दिवस के बारे में ही पूछेगा ये दिन कब मनाते हैं, ध्यान रखना इसे। और इस बार ये इसका तेईसवां संस्करण है। चलिए फिर बताइए, विश्व तीरंदाजी युवा चैंपियनशिप 2023 में भारत पदक तालिका में कौन से स्थान पर रहा है? तो आंसर होगा दूसरे स्थान पे। तो यहाँ बात कर रहे हैं विश्व तीरंदाजी युवा चैंपियनशिप 2023 की, जो कि 3 से लेकर 9 जुलाई 2023 तक हुई। कहाँ पे? आयरलैंड में। इसमें भारत ने 11 मेडल जीते, इसमें से 6 गोल्ड हैं, एक सिल्वर है और 4 ब्रॉन्ज है। और इस तरह से पदक तालिका में भारत दूसरे स्थान पर रहा है। पहले स्थान पे कौन है फिर? पहले स्थान पे कोरिया है। इसने 6 गोल्ड और 4 सिल्वर यानी कि टोटल 10 मेडल जीते हैं। फिर बताइए, अभी हाल ही में किस पैरा शूटर ने वर्ल्ड शूटिंग पैरा स्पोर्ट्स विश्व कप में स्वर्ण पदक जीत करके विश्व रिकॉर्ड बनाया? तो आंसर होगा रुद्रांश खंडेलवाल। तो वर्ल्ड शूटिंग पैरा स्पोर्ट्स विश्व कप ये हुआ कहाँ पे? क्रोएशिया में। और अभी इसमें भारत के पैरा शूटर रुद्रांश खंडेलवाल ने 50 मीटर पिस्टल SHI category में गोल्ड जीता है। और इस तरह से उन्होंने खेल रत्न पुरस्कार विजेता मनीष नरवाल का वर्ल्ड रिकॉर्ड तोड़ दिया, जिन्होंने 2020 टोक्यो पैरालंपिक में गोल्ड मेडल जीता था। और इसी में, इसी कैटेगरी में रुद्रांश ने, अच्छा ध्यान रखना, हमने कहा इसमें रुद्रांश ने तो गोल्ड जीता है और इसी कैटेगरी में निहाल सिंह ने सिल्वर मेडल जीता है। तो रुद्रांश खंडेलवाल का नाम याद रखना, पूछा जा सकता है इनका संबंध किस खेल से है, शूटर है, पैराशूटर। पढ़ते हैं आगे। फिर बताइए, हाल ही में एशियाई एथलेटिक्स एसोसिएशन के द्वारा किस संगठन को एशिया में सर्वश्रेष्ठ सदस्य संघ घोषित किया गया? तो आंसर होगा एथलेटिक्स फेडरेशन ऑफ इंडिया। तो एशियाई एथलेटिक्स एसोसिएशन ने भारतीय एथलेटिक्स महासंघ को एशिया में सर्वश्रेष्ठ सदस्य महासंघ के रूप में चुना है। और एथलेटिक्स फेडरेशन ऑफ इंडिया की बात करें तो इसके प्रेसिडेंट कौन है? आदिले सुमरीवाला। उन्होंने बैंकॉक में एशियाई एथलेटिक्स एसोसिएशन की 50वीं वर्षगांठ समारोह में ये पुरस्कार प्राप्त किया।
फिर बताइए, अभी हाल ही में चौंतीसवें जीव विज्ञान ओलंपियाड में कौन सा देश पदक तालिका में टॉप पर रहा? तो आंसर होगा भारत। तो भारत ये चौंतीसवें अंतर्राष्ट्रीय जीव विज्ञान ओलंपियाड में सबसे अधिक पदक हासिल करके पदक तालिका में टॉप पे रहा है। इसका आयोजन कहाँ पे हुआ था इस चौंतीसवें जीव विज्ञान ओलंपियाड का? यूनाइटेड अरब अमीरात में। और ये पहली बार है जब भारत के सभी छात्रों ने, जिसने भी इसमें पार्टिसिपेट लिया, सभी ने, सभी के सभी ने गोल्ड जीता है। और वैसे कितने भारतीयों ने पार्टिसिपेट किया था? तो चार भारतीयों ने। तो मतलब हमारे पास गोल्ड कितने आए? चार गोल्ड आए हैं। चार छात्रों के नाम भी मैं आपको बता दूं। कर्नाटक से ध्रुव आडवाणी, कोटा राजस्थान से ईशान पेडनेकर। अच्छा, कोटा राजस्थान से एक मिस इंडिया अभी बनी थी, उनका नाम जानते हो तो बताओ कमेंट बॉक्स में क्या नाम है उनका। इनके अलावा महाराष्ट्र के जलाना से मेघ छाबड़ा हैं और छत्तीसगढ़ से रोहित पांडा हैं। तो ये चार छात्रों के नाम भी मैंने आपको बता दिए। तो इस प्रश्न में आपसे क्या पूछ रहे हैं कि अभी हाल ही में उड़ीसा के एक न्यूज चैनल ने किस नाम से एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस न्यूज एंकर को लॉन्च किया? तो आंसर होगा लीसा। तो उड़ीसा का एक न्यूज चैनल है ओटीवी न्यूज, जिसने अभी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस न्यूज एंकर को लॉन्च किया है और उसका नाम है लीसा। वैसे ये भारत की पहली AI artificial intelligence news anchor तो नहीं है, क्योंकि इससे पहले भारत की पहली एआई न्यूज एंकर लॉन्च की जा चुकी है। किसके द्वारा? इंडिया टीवी के द्वारा। और उस न्यूज एंकर का नाम था सना। और अगर बात करें कि पूरी दुनिया का पहला आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस न्यूज एंकर ये किस देश ने लॉन्च किया था, तो आंसर होगा चाइना ने। ये बात है 2018 की। और फिर बताइए, अभी हाल ही में किसे उज्बेकिस्तान का राष्ट्रपति चुना गया? तो आंसर होगा शौकत मिर्जियोयेव। तो अभी तक उज्बेकिस्तान के राष्ट्रपति यही थे, शौकत मिर्जियोयेव, और अभी एक बार फिर से उन्हें उज्बेकिस्तान के राष्ट्रपति के रूप में चुन लिया गया है। और उज्बेकिस्तान की कैपिटल ताशकंद है, करेंसी है उज्बेकिस्तानी सोम। ये एक लैंड लॉक्ड कंट्री है। फिर बताइए, अभी हाल ही में दुनिया की पहली मानव रोबोट प्रेस कॉन्फ्रेंस का आयोजन कहाँ पे किया गया? तो आंसर होगा जिनेवा। और जिनेवा कहाँ है? स्विट्जरलैंड में। इसका गॉडफादर किसे कहा जाता है? तो आंसर होगा जेफरी हिंटन। ये नाम याद रखना। तो इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्या हुआ? अभी क्या होता है प्रेस कॉन्फ्रेंस में? जो न्यूज़ वाले होते हैं वो प्रश्न पूछते हैं। तो यहाँ पे भी उन्होंने रोबोट से अलग-अलग मुद्दों पर प्रश्न पूछे और उन्होंने रोबोट्स ने सवालों के जवाब दिए। अच्छा, एक सोफिया नाम का रोबोट आपने काफी बार सुना होगा, उसने तो यहाँ तक कह दिया कि हम दुनिया को बेहतर ढंग से चला सकते हैं, इंसानों से ज्यादा बेहतर। चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में विश्व पेपर बैग दिवस कब मनाया? तो आंसर होगा 12 जुलाई को। तो प्लास्टिक के बजाय पेपर बैग का इस्तेमाल करने के महत्व को बढ़ावा देने के लिए हर साल वर्ल्ड पेपर बैग डे के रूप में मनाया जाता है। कब? 12 जुलाई को।
वैसे अभी आपको याद है हमने world plastic bag free day भी मनाया था 3 जुलाई को। चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में किसे जून महीने के लिए ICC player of the month चुना गया है? तो आंसर होगा एशले गार्डनर को। तो ऑस्ट्रेलियाई महिला टीम की ऑलराउंडर है एशले गार्डनर, जिनको अभी जून माह के लिए ICC women's player of the month चुना गया है। जबकि पुरुषों में चुना गया है श्रीलंका के स्पिनर वानिंदु हसरंगा को। अच्छा, यहाँ पे एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं आपको बता दूं कि ये जो एशले गार्डनर है ये 3 बार player of the month award जीतने वाली पहली खिलाड़ी है। बाकी आईसीसी की बात है तो स्थापना होती है 1909 में, हेडक्वार्टर दुबई में है, सीईओ हैं जॉफ एलार्डिस और चेयरमैन है ग्रेग बार्कले। ध्यान रखना, ये बढ़ते आगे। फिर बताइए, हाल ही में कलर्स ऑफ डिवोशन नाम की बुक को किसने लिखा? तो आंसर होगा अनीता भरत शाह ने। तो अभी अनीता भरत शाह ने एक नई बुक लिखी है जिसका नाम है कलर्स ऑफ डिवोशन। तो ये जो बुक है ये बुक उस कला को प्रेरित करने के लिए है जो वल्लभ संप्रदाय की धार्मिक प्रथाओं में उपयोग के लिए बनाई गई थी। फिर बताइए, अभी हाल ही में थाईलैंड में एशियाई एथलेटिक्स चैंपियनशिप का आधिकारिक शुभंकर मैस्कॉट किसे चुना गया? तो आंसर होगा भगवान हनुमान जी को। तो भारत में सबसे प्रतिष्ठित देवताओं में से एक भगवान हनुमान जी को एशियाई एथलेटिक्स चैंपियनशिप का शुभंकर चुना गया है, मैस्कॉट बनाया गया है। यह आयोजन महाद्वीपीय शासी निकाय की 50वीं वर्षगांठ पर आयोजित किया जा रहा है। बताओ, भगवान को ही इन्होंने शुभंकर बना दिया। तो इस प्रश्न में आपसे पूछ रहे हैं, हाल ही में दुनिया का पहला मीथेन संचालित रॉकेट जिसका नाम है जूके टू, इसको किसने लॉन्च किया? तो आंसर होगा चाइना ने। तो पहला पॉइंट तो ये याद रखना कि ये दुनिया का पहला मीथेन संचालित रॉकेट है। क्या नाम है? जूके टू। किसने लॉन्च किया है? चाइना ने। कहां से? गोबी मरुस्थल से। एक्चुअली में चाइना की एक प्राइवेट स्पेस कंपनी है, उसने इसको लॉन्च किया है। उस कंपनी का नाम है लैंडस्केप। और मीथेन की बात करें तो ये प्रदूषणहीन यानी कि पॉल्यूशन फ्री, सुरक्षित, सस्ता और रीयूजेबल रॉकेट के लिए उपयुक्त ईंधन माना गया है। तो ये पॉइंट ध्यान रखना। चलिए फिर बताइए, हाल ही में केंद्रीय मंत्री हैं सर्बानंदा सोनोवाल, उन्होंने भारत में समुद्री क्षेत्र को मजबूत करने के लिए किस नाम से एक DGNSS, इसका मतलब होता है differential global navigation satellite system को लॉन्च किया? तो आंसर होगा सागर संपर्क। तो हमारे शिपिंग मंत्री हैं सर्बानंदा सोनोवाल, और जिन्होंने अभी सागर संपर्क नाम से एक differential global navigation satellite system को लॉन्च किया है। और ये सिस्टम काम क्या करेगा? तो सिंपल सा है, समुद्र में नाविकों को सुरक्षित रूप से नेविगेट करने में ये मदद करेगा, जिससे जहाजों की सुरक्षित नेविगेशन और कुशल आवाजाही संभव हो पाएगी। आपको बता दूं, इन्होंने कुछ समय पहले सागर समृद्धि नाम से एक ऑनलाइन ड्रेगिंग मॉनिटरिंग सिस्टम को भी लॉन्च किया था, और उससे पहले इन्होंने real time monitoring dashboard Sagar Manthan को भी लॉन्च किया था। तो ये तीनों मिलते जुलते नाम है, इनको ध्यान रखना।
फिर बताओ, अभी हाल ही में विश्व का सबसे बड़ा अंतर्राष्ट्रीय मंदिर सम्मेलन और एक्सपो का आयोजन ये कहाँ पे किया गया? तो आंसर होगा वाराणसी में। तो 22 से लेकर 24 जुलाई 2023 तक मध्य एशिया का सबसे बड़ा अंतर्राष्ट्रीय मंदिर सम्मेलन और एक्सपो, इसका आयोजन ये वाराणसी में किया गया। वाराणसी में जो रुद्राक्ष कन्वेंशन सेंटर है वहीं पे इसका आयोजन हुआ और ये विश्व का पहला ऐसा आयोजन है जो पूरी तरह से मंदिरों के प्रबंधन यानी कि मैनेजमेंट के लिए समर्पित है। फिर बताइए कि कौन सा देश पारंपरिक दवाओं पर आसियान देशों के सम्मेलन की मेजबानी करेगा? तो आंसर होगा भारत। तो भारत ये 20 जुलाई 2023 को आसियान देशों के लिए पारंपरिक दवाओं की मेजबानी कर रहा है और इस सम्मेलन का उद्देश्य है पारंपरिक दवाओं के क्षेत्र में भारत और आसियान देशों के बीच सहयोग और ज्ञान साझाकरण को मजबूत करना। वैसे आयुष मंत्री कौन है हमारे? सर्बानंदा सोनोवाल, इन्हीं के पास शिपिंग मंत्रालय भी है। फिर बताइए, हाल ही में डीजीसीए ने किस राज्य के अपने पहले उड़ान प्रशिक्षण स्कूल को मंजूरी दी है? तो आंसर होगा तमिलनाडु। डीजीसीए मतलब directorate general of civil aviation यानी कि नागरिक उड्डयन महानिदेशालय। इसने तमिलनाडु के पहले उड़ान प्रशिक्षण यानी कि फ्लाइंग ट्रेनिंग स्कूल को मंजूरी दी है। ये मंजूरी भारत में विमानन शिक्षा के लिए है और इस तरह से ये देश का 36वां और तमिलनाडु का पहला उड़ान प्रशिक्षण स्कूल होगा। सिंपल सी बात है, यहाँ पे पायलटों को ट्रेनिंग दी जाएगी। और आपको याद होगा अभी कुछ समय पहले directorate general of civil aviation कौन बने थे? विक्रम देवदत्त बने थे। चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में रिश्वत विरोधी प्रबंधन प्रणाली सर्टिफिकेट प्राप्त करने वाला भारत का पहला पब्लिक सेक्टर यूनिट कौन सा बन गया? तो आंसर होगा ओएनजीसी। तो अमेरिका का आईएसओ 37001 2016 एंटी रिश्वतखोरी प्रबंधन प्रणाली यानी कि एंटी ब्राइब मैनेजमेंट सिस्टम के लिए सर्टिफिकेट पाने वाला भारत का पहला पब्लिक सेक्टर यूनिट बन गया है ओएनजीसी। मतलब ओएनजीसी के मैनेजमेंट ने रिश्वत को रोकने का काम किया है, इसीलिए इसको ये सर्टिफिकेट मिला है। ओएनजीसी ये एक महारत्न कंपनी है। अच्छा, फिर तो प्रश्न बनेगा आपका कि भारत में टोटल कितनी महारत्न कंपनियां हो गई है? 12 हो गई है। 12वीं थी आरईसी रूरल इलेक्ट्रिफिकेशन कॉरपोरेशन और नवरत्न कंपनियां हो गई है 13, 13वीं थी आरवीएनएल। फिर बताओ, अभी हाल ही में एशियन एथलेटिक्स चैंपियनशिप के इतिहास में 100 मीटर हर्डल में भारत का पहला गोल्ड किसने जीता? तो आंसर होगा ज्योति याराजी ने। स्प्रिंटर है, धाविका है ज्योति याराजी। इन्होंने एशियन एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2023 में 100 मीटर हर्डल्स यानी कि बाधा दौड़ में भारत का पहला गोल्ड जीता है। अच्छा, ये चैंपियनशिप हुई कहाँ? बैंकॉक में। और बैंकॉक से याद आएगा कि इस साल नवंबर में तीसरा विश्व हिंदू सम्मेलन का आयोजन भी होगा बैंकॉक में।
चलिए बताइए, अभी हाल ही में हिंदुस्तान एरोनॉटिकल लिमिटेड ने अपना क्षेत्रीय कार्यालय कहाँ पे खोला? तो आंसर होगा मलेशिया में। एक्चुअली में अभी हमारे जो रक्षा मंत्री हैं राजनाथ सिंह, वो मलेशिया की यात्रा पर गए और उन्होंने ही वहां पे मलेशिया की कैपिटल जो है ना कुआलालंपुर, वहां पे हिंदुस्तान एरोनॉटिकल लिमिटेड के क्षेत्रीय कार्यालय का उद्घाटन किया। चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में आईटीसी के सीएमडी किसे नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा संजीव पुरी को। तो वैसे तो आईटीसी के सीएमडी अभी तक यही थे और अभी एक बार फिर से उनको रीअपॉइंट पुनः नियुक्त कर दिया गया है। संजीव पुरी नाम है। आईटीसी की फुल फॉर्म क्या होती है? इंडियन टोबैको कंपनी। स्थापना होती है 1910 में और अब इसके सीएमडी बन गए हैं कौन? संजीव पुरी। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है हमारा कि 14 जुलाई 2023 को इसरो ने किस रॉकेट से चंद्रयान 3 को लॉन्च किया? तो इसका तो उत्तर होगा जीएसएलवी मार्क 3 एम फोर। तो अभी 14 जुलाई को इसरो ने चंद्रयान 3 मिशन को लॉन्च करके इतिहास रच दिया। याद रखना ये इसरो का तीसरा मून मिशन है, ये चंद्रयान मिशन है, मून मिशन है, क्योंकि हम चंद्रमा पे जा रहे हैं। और किस रॉकेट से लॉन्च किया? तो जीएसएलवी मार्क 3 एम फोर, या इसे ही आप कह सकते हो, मतलब जीएसएलवी मार्क 3 को ही आप क्या कहोगे, एल वी एम थ्री। ये हमारा हैवी लॉन्च व्हीकल है जिसे बाहुबली रॉकेट भी कहते हैं। और लॉन्च कहां से किया? श्रीहरिकोटा के सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से। और इसमें हमारा विक्रम लैंडर ये चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुवी क्षेत्र पर लैंड करेगा। ये लगभग अगस्त के महीने में पहुंच जाएगा। और अगर ये सफल लैंडिंग कर लेता है तो जो भारत है ये अमेरिका, रशिया और चाइना के बाद ऐसा करने वाला, यानी कि चंद्रमा पे उतरने वाला चौथा देश बन जाएगा। लेकिन मैंने भी आपको बताया ये दक्षिणी ध्रुव क्षेत्र में उतर रहा है चंद्रमा के, यानी कि साउथ पोल पे, तो वहां पे आज तक कोई भी देश नहीं उतरा। तो फिर आप ऐसे भी कह सकते हो कि चंद्रमा के साउथ पोल पर सफल लैंडिंग करने वाला पहला देश कौन सा होगा? तो भारत होगा। तो फिर बताइए, अभी हाल ही में किसे फ्रांस के सर्वोच्च सम्मान, जिसको कहते हैं Grand Cross of the Legion of Honour, इससे सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को। एक्चुअली में अभी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जुलाई 2023 में फ्रांस और यूनाइटेड अरब अमीरात की यात्रा पर गए। और जब वो सबसे पहले फ्रांस गए तो वहां पे फ्रांस का सर्वोच्च सम्मान से उनको सम्मानित किया गया, जिसका नाम है Grand Cross of the Legion of Honour. और किसने सम्मानित किया? फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रॉन ने। और आप कह सकते हो उस तरह से फ्रांस का ये सर्वोच्च सम्मान पाने वाले वो पहले भारतीय प्रधानमंत्री बन गए हैं। और इस तरह से ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की छठवीं फ्रांस की यात्रा है। छह बार जा चुके हैं भैया फ्रांस। और अभी वे 14 जुलाई को यहाँ के बेस्टिल डे परेड में भी शामिल हुए एज अ चीफ गेस्ट, उनको इनवाइट किया गया था। चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में किन दो राज्यों के मुख्य न्यायाधीशों को सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश के रूप में नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा केरल और तेलंगाना। तो अभी 12 जुलाई 2023 को तेलंगाना के जो चीफ जस्टिस हैं कौन? उज्जवल भुइयां, उनको और केरल के चीफ जस्टिस जिनका नाम है एस वेंकट नारायण भट्टी, इनको राष्ट्रपति जी के द्वारा सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश के रूप में अभी नियुक्त किया गया। तो अब आप देखोगे तो सुप्रीम कोर्ट में टोटल 33 न्यायाधीश हो चुके हैं। कितने हो सकते हैं? तो टोटल 34 हो सकते हैं, अभी भी एक सीट खाली है। अच्छा, वैसे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया कौन है हमारे? 50वें नंबर के हैं, डी वाई चंद्रचूड़ नाम है। चलिए फिर बताइए, हाल ही में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आधारित स्टार्टअप जिसका नाम है एक्स ए आई, इसको किसने लॉन्च किया? तो एलन मस्क ने। तो दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति एलन मस्क, ये स्पेस कंपनी के भी मालिक है, इनकी एक प्राइवेट स्पेस कंपनी है स्पेस एक्स, आप जानते हो। इनकी एक इलेक्ट्रिक व्हीकल कंपनी भी है टेस्ला, और अभी तो सोशल मीडिया में भी आ गए, ट्विटर जो ले लिया इन्होंने। और अब कृत्रिम बुद्धिमत्ता यानी कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस स्टार्टअप भी इन्होंने लॉन्च कर दिया, इसका नाम रखा है एक्स ए आई। चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में Prism the ancestral abode of rainbow नाम की बुक को किसने लिखा? तो आंसर होगा विनोद मनकारा ने। तो राष्ट्रीय पुरस्कार विजेता फिल्म निर्माता लेखक विनोद मनकारा ने ये नई बुक लिखी है जिसका नाम है Prism the ancestral abode of rainbow. तो इस बुक को अभी आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा में सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र के रॉकेट लॉन्च पैड से लॉन्च किया गया या जारी किया गया। इसे किसने लॉन्च किया? तो इसरो के जो अध्यक्ष हैं एस सोमनाथ, उन्होंने इस बुक को विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र के निदेशक एस उन्नी कृष्णन को ये बुक सौंपकर इसका विमोचन किया, इसे लॉन्च किया। तो याद रखना, लिखा किसने? विनोद मनकारा ने। चलिए फिर बताइए, हाल ही में जारी ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स 2023 में भारत कौन से स्थान पे है? तो आंसर होगा चौथे स्थान पे। बात कर रहे हैं ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स 2023 की। तो ये जो इंडेक्स है ये बताता क्या है कि ये बताता है कि कौन सा देश सैन्य रूप से, मिलिट्री के रूप से कितना मजबूत है। तो इसके अनुसार अमेरिका के पास दुनिया की सबसे मजबूत सेना है, मतलब पहले स्थान पे अमेरिका है, दूसरे पे इसके अनुसार रशिया है, तीसरे पे चाइना है, तो चौथे पे भारत है। मतलब आप देखोगे पिछले साल हमने कई बार पढ़े ना इस वाले इंडेक्स को, ये तो पढ़ा ही होगा आपने, कई बार मैं आपको रिवीजन करा चुका हूं। तो पिछले साल भी यही सारी रैंकिंग थी, तो मतलब आपको कुछ नया याद नहीं करना है। पहले स्थान पे अमेरिका, चौथे स्थान पे भारत है। कौन सी रैंकिंग है? ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स 2023। और इसमें सबसे कम सैन्य शक्तिशाली वाला देश बताया गया भूटान को। चलिए फिर बताइए, अभी विश्व युवा कौशल दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा 15 जुलाई को। तो हर साल 15 जुलाई को वर्ल्ड यूथ स्किल डे के रूप में मनाया जाता है। थीम क्या है? परिवर्तनकारी भविष्य के लिए शिक्षकों, प्रशिक्षकों और युवाओं को कौशल बनाना। चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में जारी शिकायत निवारण सूचकांक में बड़े राज्यों की श्रेणी में कौन सा राज्य टॉप पे है? तो आंसर होगा उत्तर प्रदेश।
तो शिकायत निवारण सूचकांक यानी कि ग्रेवियंस रेड्रेसल इंडेक्स, इसे जारी किया है प्रशासनिक सुधार और लोक शिकायत विभाग ने। तो शिकायत निवारण के मामले में बड़े राज्यों में बात कर रहे हैं तो टॉप पे उत्तर प्रदेश है, दूसरे पे झारखंड। वहीं नॉर्थ ईस्ट स्टेट्स की उत्तर पूर्वी राज्यों की बात करें तो सिक्किम इसमें टॉप पर है और केंद्र शासित प्रदेशों की बात करें तो लक्षद्वीप टॉप पर है। तो इसमें इतना ही याद रखना, आपसे ज्यादा कुछ नहीं पूछेगा। चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में किस राज्य ने कुई भाषा को आठवीं अनुसूची में शामिल करने के लिए मंजूरी दी? तो आंसर होगा उड़ीसा। तो अभी उड़ीसा कैबिनेट ने कुई भाषा को भारतीय संविधान के आठवीं अनुसूची में शामिल करने के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। अब ऐसा नहीं है इन्होंने मंजूरी दे दी तो इसे शामिल कर लेंगे, हाँ हो सकता है शामिल कर भी लें या नहीं भी करें, क्योंकि इस भाषा को भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में जोड़ना है, तो फाइनली इसे संसद की मंजूरी मिलनी चाहिए। तो अभी ये प्रस्ताव आया है उड़ीसा की ओर से, राज्य की तरफ से आया, पर हाँ इसे राज्य ने मंजूरी दे दी तो ये न्यूज में रहा। तो ये प्रश्न बन सकता है कि भाई बताओ कोई भाषा का संबंध किस राज्य से है, तो आंसर होगा उड़ीसा। ये उड़ीसा की कंद जनजाति के द्वारा बोली जाती है।